Hey everyone, welcome back. आज के इस वीडियो से हम बात करेंगे फ्लेक्स बॉक्स की और मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। ओके, हम अपना कोर्स पढ़ रहे थे HTML and CSS tutorial in Hindi. अगर आप इस कोर्स को फॉलो नहीं कर रहे तो प्लीज़ इसको फॉलो कीजिए, मैं इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अब बात करते हैं फ्लेक्स बॉक्स है क्या और हमें क्यों सीखना है। ओके, फ्लेक्स बॉक्स को हम यूज़ करते हैं अपनी वेबसाइट्स के लेआउट को तैयार करने के लिए। ओके, फॉर एग्जांपल आपको अपनी वेबसाइट बनानी है कुछ इस तरह से, ओके, जिसमें आपको अपनी आइटम्स को अलाइन करना है कुछ इस तरह से, लाइक लेफ्ट टू राइट। जैसे यहाँ पे सेक्शन को देख सकते हैं, Microsoft Teams, this is your 365, कुछ इस तरह से आपने आइटम्स को अलाइन करना है। तो आप इसके लिए फ्लेक्स बॉक्स यूज़ कर सकते हैं और विद इन सेकेंड्स आप इस लेआउट को पा सकते हैं फ्लेक्स बॉक्स को यूज़ करके। फ्लेक्स बॉक्स काफ़ी ज़्यादा पावरफुल टूल है एज़ कंपेयर टू ट्रेडिशनल चीज़ें जो हम यूज़ करते थे अपनी वेबसाइट के लेआउट्स को तैयार करने के लिए। For example floats, last chapter में हमने बात की थी फ्लोट्स, हमने फ्लोट से कंप्लीट प्रोजेक्ट किया। ओके, फ्लेक्स बॉक्स फ्लोट से कहीं ज़्यादा पावरफुल है। उससे पहले लोग यूज़ करते थे टेबल्स, ओके, अब कोई नहीं यूज़ करता और आजकल मोस्टली हम यूज़ करते हैं फ्लेक्स बॉक्स या फिर ग्रिड्स। ओके, आज की इस वीडियो से फ्लेक्स बॉक्स स्टार्ट करेंगे और गाइज मैं चाहता हूँ कि आप इस चैप्टर को बहुत ध्यान से पढ़ें और मैं चाहता हूँ आपको फ्लेक्स बॉक्स अच्छे से आए ताकि आपको अपनी वेबसाइट्स बनाने में प्रॉब्लम ना हो अगर आपको फ्लेक्स बॉक्स यूज़ करना पड़े। तो प्लीज़ अपने नोट्स को तैयार कीजिए, मेरी वीडियोस को देखते देखते प्रैक्टिस कीजिए। मैं आपको एक्सरसाइज दूंगा, उनके सोल्यूशन दूंगा और फ्लेक्स बॉक्स को मैं एक वीडियो में नहीं कराऊंगा। मैं चाहता हूँ आपको हर एक प्रॉपर्टी फ्लेक्स बॉक्स की अच्छे से समझ आए। ओके, तो अभी आपको समझ आ चुका होगा कि फ्लेक्स बॉक्स कितना पावरफुल टूल है। फॉर एग्जांपल ये सेक्शन आप फ्लेक्स बॉक्स से बना सकते हैं, नीचे जो फुटर है आप इसको फ्लेक्स बॉक्स से बना सकते हैं। ओके, ऑल राइट, फॉर एग्जांपल आपको कोई चीज़ सेंटर में करनी है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे ऊपर, ओके, यहाँ पे फॉर एग्जांपल आपने चीज़ों को सेंटर में लाइन करना है। ओके, फॉर एग्जांपल ये लेफ्ट को एक सेक्शन मान लीजिए, इसको आपको यहाँ पे ऐसे सेंटर में करना है, तो आप कैसे कर सकते हैं? आप फ्लेक्स बॉक्स से कर सकते हैं। ओके, फॉर एग्जांपल इस वेबसाइट में एग्जांपल देखते हैं आप फ्लेक्स बॉक्स को कहाँ कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। फ्लेक्स बॉक्स को आप नेविगेशन बार बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। और फ्लेक्स फॉर एग्जांपल इस सेक्शन को देखिए, ओके, नीचे इस सेक्शन को, इस सेक्शन को बनाने के लिए आप फ्लेक्स बॉक्स को यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो फ्लेक्स बॉक्स काफ़ी ज़्यादा पावरफुल टूल है, बट मैं चाहता हूँ कि आप ये जो चैप्टर है इसको ध्यान से देखें क्योंकि फ्लेक्स बॉक्स में बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं। ओके, और मैं चाहता हूँ आपको एक एक प्रॉपर्टी अच्छे से याद हो ताकि कोई भी प्रॉपर्टी आपको यूज़ करनी पड़े आप आसानी से कीजिए। ओके, ऑलराइट, तो फ्लेक्स बॉक्स को पढ़ना स्टार्ट करेंगे और आज की इस वीडियो में थोड़ा सा डेमो देखेंगे कि फ्लेक्स बॉक्स कितना पावरफुल है। ओके, ऑलराइट, और यहाँ पे ओके फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये मेरी वेबसाइट है। ओके, इसमें क्या है, box one, box two, box three, box four, box five. Okay, और मुझे इनको इस तरह से अलाइन करना है। For example left to right मुझे इस तरह से अलाइन करना है। ओके, तो आप क्या कर सकते हैं, अभी तक हमने क्या सीखा था अपने इस कोर्स में, फ्लोट सीखा था। आप फ्लोट यूज़ कर सकते हैं, आप सारों को फ्लोट लेफ्ट कर सकते हैं, फिर आपको फ्लोट क्लियर करना पड़ेगा। ओके, तो काफ़ी लंबा काम था। अब फ्लेक्स बॉक्स से हम क्या कर सकते हैं, देखिए पहले मैं आपको इसका मार्कअप दिखा देता हूँ, इसकी सी एस एस दिखा देता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना हो। ओके, अब यहाँ पे इंडेक्स डॉट HTML में देख सकते हैं क्या है। यहाँ पे मैंने एक लिंक किया अपने स्टाइल डॉट सी एस एस को, उसके बाद यहाँ पे एक बॉक्स रैपर नाम की मेरे पास क्लास है। ओके, डिव है जिसकी क्लास है बॉक्स रैपर, और उस बॉक्स रैपर के अंदर क्या है, मेरे पास पांच बॉक्सेज हैं, एक बॉक्स, दो बॉक्स, तीन बॉक्स, चार बॉक्स और पांच बॉक्स। पांचों बॉक्स को मैंने एक कॉमन क्लास दिया है बॉक्स, ओके, और एक यूनिक क्लास दिया हर एक बॉक्स को उसके according. Okay, box one, box two, box three, box four, box five. Okay, और स्टाइल डॉट सी एस एस में क्या है, मैंने बॉडी में फॉन्ट फैमिली दिया एरियल, और बॉक्स रैपर, जो बॉक्स रैपर है जिसके अंदर मेरे पांचों बॉक्स हैं, इसको मैंने बॉर्डर दिया है नॉर्मल टेन पिक्सल्स का, और जितने भी बॉक्सेस हैं हर बॉक्स को मैंने छोटा सा बॉर्डर दिया है, अ, ग्रे कलर का। उसके बाद बॉक्स और हर एक बॉक्स का अलग-अलग डिफरेंट बैकग्राउंड है। ओके, काफ़ी सिंपल HTML और सी एस एस है। ओके, तो इसका रिजल्ट कुछ ऐसा आएगा। और मैंने आपको क्या कहा, आपको कुछ इस तरह से अपने आइटम्स को अलाइन करना है लेफ्ट टू राइट। ओके, तो आप क्या कर सकते हैं, आप फ्लोट्स को यूज़ कर, अ, सॉरी फ्लेक्स बॉक्स को यूज़ कर सकते हैं। और फ्लेक्स बॉक्स को यूज़ कैसे करते हैं, देखिए देखिए फ्लेक्स बॉक्स में दो टर्म्स होती हैं हमारे पास, एक होता है फ्लेक्स कंटेनर, एक होता है फ्लेक्स आइटम्स। ओके, कंटेनर क्या होता है, जिस, अ, फॉर एग्जांपल ये box one, box two, box three, box four, box five, इनको हम बोल, बोलेंगे फ्लेक्स आइटम्स, और जिसके अंदर होंगे ये आइटम उसको बोलेंगे फ्लेक्स कंटेनर। ओके, अब हम, हमें करना क्या है, हमें इसको फ्लेक्स कंटेनर बनाना है। ये जो बॉक्स रैपर है इसको फ्लेक्स कंटेनर बनाना है। ओके, इसको फ्लेक्स कंटेनर बनाने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो बॉक्स रैपर है ना, इसकी डिस्प्ले को सेट कर देंगे हम, इसकी डिस्प्ले को सेट कर देंगे हम फ्लेक्स। जैसे ही मैं इसको, इसकी डिस्प्ले को फ्लेक्स सेट करूंगा, ये जो बॉक्स रैपर है ये फ्लेक्स कंटेनर बन जाएगा, और ये जो box one, box two, box three, box four, box five, ये सारे के सारे बॉक्सेस बन जाएंगे फ्लेक्स आइटम्स। ओके, अब जैसे ही मैं इसको डिस्प्ले फ्लेक्स करूंगा तो बाय डिफ़ॉल्ट ऑटोमेटिकली ये क्या देख रहे हैं आप, box one, box two, box three, box four, box five कैसे अलाइन हो चुके हैं लेफ्ट से लेके राइट तक। ओके, देखिए कितना आसान था फ्लेक्स बॉक्स से इस काम को करना। ओके, अब एक चीज़ का ध्यान रखिए, अब इस फ्लेक्स बॉक्स वाले चैप्टर में हम दो चीज़ों के बारे में बात करेंगे, एक बात करेंगे फ्लेक्स कंटेनर की, एक बात करेंगे फ्लेक्स आइटम्स की। और फ्लेक्स बॉक्स में हमारे पास प्रॉपर्टीज़ होती हैं, कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं फ्लेक्स कंटेनर के लिए और कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं फ्लेक्स आइटम्स के लिए। ओके, सबसे पहले हम बात करेंगे फ्लेक्स कंटेनर की प्रॉपर्टीज़ के बारे में, उसके बारे, उसके बाद हम बात करेंगे फ्लेक्स आइटम्स की प्रॉपर्टीज़ के बारे में। ओके, देखिए कितना आसान था ये। ओके, अभी यहाँ पे इसने ऑटोमेटिकली विड्थ, विड्थ को सेट किया और कंटेंट के अकॉर्डिंग और किस तरह से अच्छे से अलाइन हो चुके हैं। ओके, अब हर एक बॉक्स में यहाँ पे पैराग्राफ लिखा हुआ है। ओके, अब यहाँ पे अगर मैं इनके पैराग्राफ को यहाँ पे कमेंट आउट करूँ, जो पैराग्राफ है इनको कमेंट आउट करूँ, तो आप देख सकते हैं ये उतनी ही विड्थ ले रहे हैं जितने इनको रिक्वायर है। ओके, एक फ्लेक्स बॉक्स में इस चीज़ का ध्यान रखना। ओके, और इसको मैं पहले जैसा कर देता हूँ। ओके, अब फ्लेक्स बॉक्स में अभी हमने कुछ नहीं देखा, अभी तक हमने ये सीखा कि फ्लेक्स बॉक्स पावरफुल है। इस वीडियो में बस मैंने आपको ये बताना था फ्लेक्स बॉक्स पावरफुल है और इसे सीखना चाहिए आपको। और इस चैप्टर में हम फ्लेक्स बॉक्स के बारे में बात करेंगे एंड नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे फ्लेक्स बॉक्स की कुछ टर्मिनोलॉजीज़ के बारे में। एंड इस वीडियोस को ध्यान से देखना, इसके नोट्स बनाना, जो भी वीडियो मैं करवाऊंगा उसकी प्रैक्टिस करना अच्छे से। मैं चाहता हूँ इस चैप्टर के बाद आपको फ्लेक्स बॉक्स में कभी भी कोई भी प्रॉब्लम ना आए। Okay, and thank you so much guys for watching this video. Hey everyone, welcome back. ये है फ्लेक्स बॉक्स का ट्यूटोरियल नंबर टू। इस लास्ट वीडियो में हमने बात की थी हमें फ्लेक्स बॉक्स क्यों सीखना चाहिए और फ्लेक्स बॉक्स कितना पावरफुल है वेबसाइट्स को बनाने के लिए। ऑलराइट, और लास्ट वीडियो में हमने बात की थी, हमने क्या किया था, हमारे पास एक डिव था बॉक्स रैपर और उसके अंदर बॉक्सेस थे हमारे पास पांच, box one, box two, box three, box four, box five. और हमें करना क्या था, इसे अलाइन करना था लेफ्ट से लेके राइट तक। ओके, हमने इसके लिए सिंपली किया क्या था, ये जो बॉक्स रैपर है, बॉक्स रैपर ऊपर हमारे पास बॉक्स रैपर है और उस बॉक्स रैपर के अंदर बॉक्सेस हैं हमारे पास पांच। हमने क्या किया था, बॉक्स रैपर को डिस्प्ले दे दिया था फ्लेक्स। जैसे हमने फ्लेक्स इसको डिस्प्ले फ्लेक्स दिया, मेरी आइटम्स ऑटोमेटिकली अलाइन हो चुकी थी लेफ्ट से लेके राइट तक। ऑलराइट, अब इसमें क्या होता है, इसमें जो बॉक्स रैपर है इसको बोलेंगे हम फ्लेक्स कंटेनर। ओके, और जो box one, box two, box three, box four, box five, इनको बोलेंगे हम फ्लेक्स आइटम्स। ऑलराइट, तो इतना सही है। और फ्लेक्स बॉक्स के कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं जिनके बारे में आपको पता ही पता होना चाहिए। ओके, आपको इसके बारे में ज़रूर पता होना चाहिए। ओके, ऑलराइट, और फ्लेक्स बॉक्स टर्मिनोलॉजीज के बारे में देखते हैं। ये देखिए फ्लेक्स कंटेनर, आप इस फ्लेक्स कंटेनर को कुछ इस तरह से समझ सकते हैं, जो आपको बॉर्डर दिख रहा है ये डार्क ग्रे कलर का, ये है आपका फ्लेक्स कंटेनर। ओके, इसके अंदर होती है हमारे पास flex items. Okay, box one, box two, box three, box four, box five, ये क्या है मेरे पास फ्लेक्स आइटम्स। ओके, अब इसमें क्या होता है, बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है, अगर हमने सिर्फ और सिर्फ डिस्प्ले फ्लेक्स दिया है तो बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है, लेफ्ट से राइट तक होती है मेरी Main Axis. ओके, इसमें लेफ्ट से लेके बॉक्स वन से लेके बॉक्स फाइव तक मेरी क्या है, main axis. Okay, main axis कैसी है, लेफ्ट से राइट तक। एक होती है मेरे पास Cross Axis. Cross Axis कहाँ से कहाँ तक है, ऊपर से नीचे तक, टॉप से बॉटम तक। ओके, ओके, अब यहाँ पे Main Axis और Cross Axis का पता लग गया। आपको पता होना चाहिए कि दो एक्सिस होते हैं, एक Main Axis एक Cross Axis. इसके बाद जहाँ से Main Axis स्टार्ट होती है उसको बोलते हैं मेन स्टार्ट, जहाँ पे Main Axis ख़त्म होती है उसको बोलते हैं मेन एंड। ओके, जहाँ से Cross Axis स्टार्ट होती है उसको बोलते हैं क्रॉस स्टार्ट, और जहाँ पे Cross Axis ख़त्म होती है उसको बोलते हैं क्रॉस एंड। ओके, इतना हो गया। इसके बाद यहाँ पे जितना बड़ा इसको बोलते हैं मेन साइज। ओके, ये पूरे फ्लेक्स कंटेनर की जो लेफ्ट से लेकर राइट तक यहाँ तक है ये मेन साइज, और ऊपर से लेकर नीचे तक ये है क्रॉस साइज। ओके, इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, दो एक्सिस होती हैं, एक होती है Main Axis, एक होती है Cross Axis. बस हमें इन दो एक्सिस की ज़रूरत है, बाकी आपको याद रहे या ना रहे, बस आपको दो चीज़ें याद रहनी चाहिए। दो एक्सिस होते हैं, एक होती है Main Axis, एक होती है Cross Axis. ओके, तो इसमें क्या है अभी, इसमें बॉक्स वन से बॉक्स फाइव तक क्या है Main Axis, और टॉप से लेके नीचे तक क्या है Cross Axis. ओके, हम बाद अभी क्या सीखेंगे कि हम Main Axis को चेंज कर सकते हैं, Cross Axis को चेंज कर सकते हैं, और भी बात करेंगे। बस आपको फ्लेक्स बॉक्स की टर्मिनोलॉजीज के बारे में पता होना चाहिए। Okay, thank you so much guys for watching this video. See you in the next video. Hey everyone, welcome back. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Flex Direction के बारे में। लास्ट की दो वीडियोस में हमने बात की थी फ्लेक्स बॉक्स हमें क्यों सीखना चाहिए, उसके बाद हमने बात की फ्लेक्स बॉक्स की कुछ टर्मिनोलॉजीज़ के बारे में। तो फ्लेक्स बॉक्स के बारे में हमने जाना था कि फ्लेक्स बॉक्स में क्या होता है, एक Main Axis होती है, एक होती है Cross Axis. जहाँ से Main Axis स्टार्ट होती है उसको बोलते हैं मेन स्टार्ट, जहाँ पे Main Axis खत्म होती है उसको बोलते हैं मेन एंड, जहाँ से Cross Axis स्टार्ट होती है उसको बोलते हैं क्रॉस स्टार्ट, जहाँ पे Cross Axis खत्म होती है उसको बोलते हैं क्रॉस एंड। अब आप सोच रहे होंगे कि ये मैं क्यों सिखा रहा हूँ आपको। देखिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको पता हो कि दो एक्सिस होते हैं, एक होती है Main Axis, एक होती है Cross Axis. ओके, उसके बाद हमारे वेब पेज पे था कुछ ये, इसमें क्या है, ये जो आप देख रहे हैं ग्रे कलर का बॉर्डर, ठीक है, ये है हमारे पास फ्लेक्स कंटेनर, और फ्लेक्स कंटेनर के अंदर है हमारे पास फ्लेक्स आइटम्स। मेरे पास पांच फ्लेक्स आइटम्स हैं, box one, box two, box three, box four, box five. और हमने इसको फ्लेक्स कंटेनर कैसे बनाया, इसको फ्लेक्स कंटेनर बनाने के लिए मैंने बॉक्स रैपर को दिया यहाँ पे डिस्प्ले फ्लेक्स। जैसे मैंने इसको डिस्प्ले फ्लेक्स दिया था, मेरी आइटम्स कैसे अलाइन हो चुकी थी लेफ्ट से राइट तक। ओके, जैसे मैं इसको हटाऊंगा, इसको कमेंट आउट करूंगा, तो मेरी आइटम्स कुछ इस तरह से अलाइन होंगी बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है। बट मुझे क्या करना है, इस बॉक्स रैपर को बनाना है फ्लेक्स कंटेनर, और जब ये बॉक्स रैपर फ्लेक्स कंटेनर होगा तो जितने भी इसके चाइल्ड होंगे, मतलब बॉक्स वन से लेके बॉक्स फाइव तक, ये सारे के सारे क्या है मेरे पास फ्लेक्स आइटम्स। और मैंने आपको बताया था फ्लेक्स कंटेनर के पास अपनी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं और फ्लेक्स आइटम्स के पास अपनी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे फ्लेक्स कंटेनर की प्रॉपर्टीज़ के बारे में, जिनमें हम कुछ प्रॉपर्टीज़ देखेंगे, जैसे Flex direction, flex wrap, justify content, align content, okay, align items, ऐसे हम प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करेंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Flex Direction के बारे में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। ओके, अब बात करते हैं Flex Direction प्रॉपर्टी की। अब मैंने आपको क्या कहा, Flex Direction किसकी प्रॉपर्टी है, फ्लेक्स कंटेनर की। और फ्लेक्स कंटेनर कौन है हमारा, बॉक्स रैपर। ओके, अब मैं क्या करता हूँ, इसको एक प्रॉपर्टी देता हूँ Flex Direction, और बाय डिफ़ॉल्ट जो Flex Direction रहती है वो रहती है रो। और Flex Direction रो क्या करती है, जो हमारी Main Axis है वो उसको करती है लेफ्ट से राइट। बाय डिफ़ॉल्ट हमारी Main Axis कैसी रहती है, लेफ्ट से राइट। ओके, तो अगर हम Flex Direction रो करेंगे तो कोई चेंजेस नहीं देखने को मिलेंगे। बट जैसे ही मैं Flex Direction को चेंज करूं, Flex Direction की चार पॉसिबल वैल्यूज़ हैं, जिनमें से एक वैल्यू थी रो। अब दूसरी वैल्यू देखते हैं, दूसरी वैल्यू क्या है, मैं इसको कमेंट आउट कर देता हूँ ऊपर। ओके, दूसरी वैल्यू है मेरे पास रो रिवर्स। अब रो रिवर्स करेंगे, पहले मैं आपको बिना इसके दिखाता हूँ, बिना रो रिवर्स के, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट देखिए कैसे है, बाय डिफ़ॉल्ट है बॉक्स वन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और बॉक्स फाइव मेरा जा रहा है यहाँ तक। ओके, अब जैसे ही मैं इसको करूँगा Flex Direction को रो रिवर्स, तो रो रिवर्स से क्या हो रहा है, बॉक्स वन यहाँ पे आ गया, बॉक्स टू यहाँ पे आ गया, बॉक्स थ्री यहाँ, तो ये उल्टा हो चुका है। मतलब अब ये राइट से लेफ्ट हो रहा है, पहले लेफ्ट से राइट हो रहा था। ऐसा क्यों हो रहा है देखते हैं। देखिए बाय डिफ़ॉल्ट हमारी Flex Direction क्या रहती है, रो। जब हमारी Flex Direction रो रहती है तो हमारी Main Axis कहाँ से स्टार्ट होती है, लेफ्ट से, कहाँ तक जाती है, राइट तक। और एक बात हमेशा याद रखना, फ्लेक्स बॉक्स में जब भी हमारा कंटेंट फ्लो करेगा वो कहाँ से फ्लो करेगा, जहाँ से Main Axis स्टार्ट होती है वहाँ से फ्लो होना स्टार्ट होगा, और ख़त्म कहाँ पे होगा, जहाँ पे Main Axis एंड होती है। मतलब अगर मेरी ये Main Axis है तो बॉक्स वन मेरा कहाँ पे आएगा, जहाँ पे मेरी Main Axis स्टार्ट हो रही है, मेन स्टार्ट। और बॉक्स फाइव कहाँ पे आ रहा है मेरा, जहाँ पे मेन एंड हो रहा है, मतलब कि जहाँ पे Main Axis एंड हो रही है। ओके, तो Main Axis की डायरेक्शन में मेरा कंटेंट फ्लो करेगा फ्लेक्स बॉक्स में। अब जैसे मैंने यहाँ पे क्या किया, Flex Direction को रो रिवर्स किया, तो रो रिवर्स ने क्या किया, ये जो Main Axis है ना इसकी पोजीशन को चेंज किया। पहले Main Axis कैसे थी Flex Direction रो में, जो by default flex direction row रहती है लेफ्ट से राइट, अब कैसी हो चुकी है, राइट से लेफ्ट की तरफ। अब देख सकते हैं Main Axis चेंज हो चुकी है हमारी, इसीलिए क्या हो रहा है, बॉक्स वन अभी यहाँ पे आ रहा है, बॉक्स टू यहाँ पे आ रहा है, बॉक्स थ्री यहाँ पे, बॉक्स फोर यहाँ पे और बॉक्स फाइव यहाँ पे। ओके, I hope आपको समझ में आ चुका होगा कि ये, ये काम कैसे हुआ। ओके, अब ये एक पॉसिबल वैल्यू थी, एक और पॉसिबल वैल्यू क्या है मेरे पास, Flex Direction कॉलम।
ओके, अब Flex Direction कॉलम करूँगा मैं तो क्या होगा, तो मेरा देखिए कंटेंट कैसे फ्लो कर रहा है ऊपर से लेके नीचे तक। ऐसा क्यों हो रहा है? जैसे ही मैं फ्लेक्स, Flex Direction कॉलम करूँगा तो मेरी Main Axis क्या बन चुकी है, ये Main Axis मेरी ऊपर से लेके नीचे तक क्या बन चुकी है, Main Axis. ओके, और मेरा कंटेंट कैसे फ्लो करेगा, किस डायरेक्शन में फ्लो करेगा, Main Axis की डायरेक्शन में फ्लो करेगा। ओके, और एक और चीज़, जो मेरी Cross Axis रहेगी वो हमेशा परपेंडिकुलर रहेगी Main Axis के। ओके, अगर मेरी Main Axis ऐसे है तो Cross Axis परपेंडिकुलर रहेगी Main Axis के। ओके, ऑलराइट, अब मैंने क्या किया, Flex Direction अगर मैं कॉलम करूंगा तो मेरी Main Axis कहाँ से कहाँ तक जाएगी, ऊपर से नीचे तक। ओके, और मेरा कंटेंट भी कैसे फ्लो करेगा, ऐसे ऊपर से नीचे, बॉक्स वन सबसे ऊपर, बॉक्स फाइव सबसे नीचे। ओके, ऑलराइट, अब यहाँ पे ये तो हो गया। अब इसकी एक और पॉसिबल वैल्यू है जिसको, जिसके बारे में बात करते हैं। ओके, वो है कॉलम रिवर्स। ओके, अब कॉलम रिवर्स आप समझ चुके होंगे कॉलम रिवर्स क्या करेगा। ओके, तो कॉलम रिवर्स क्या करेगा, जो मेरी Main Axis है उसके डायरेक्शन को कर देगा बॉटम से लेके टॉप तक, और मेरा कंटेंट कैसे फ्लो करेगा, नीचे से लेके ऊपर तक। ओके, अब मैं देखता हूँ, अब आप देख सकते हैं बॉक्स वन सबसे नीचे आ रहा है, उसके बाद बॉक्स टू, फिर बॉक्स थ्री, फोर, फाइव। ओके, तो ये थी कुछ चार वैल्यूज़ जो हम यूज़ कर सकते हैं Flex Direction के साथ। I hope आपको समझ में आ चुका होगा कि Flex Direction काम कैसे करती है। ओके, और काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है Flex Direction में। और जो मैंने आपको कंसेप्ट समझाया Main Axis का और Cross Axis का, और कैसे हमारा कंटेंट हमेशा Main Axis की तरफ फ्लो करता है, और कैसे Flex Direction हमारी Main Axis को चेंज करती है। Okay, thank you so much guys for watching this video. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कुछ और फ्लेक्स कंटेनर की प्रॉपर्टीज़ के बारे में। Hey everyone, welcome back. हम फ्लेक्स बॉक्स पढ़ रहे थे और लास्ट वीडियो में हमने बात की थी Flex Direction की। I hope अभी तक आपको Flex Direction और फ्लेक्स बॉक्स की टर्मिनोलॉजीज के बारे में पता लग चुका होगा। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक और नई फ्लेक्स प्रॉपर्टी के बारे में, जो कि होगी Flex Container की प्रॉपर्टी। हमने बात की थी फ्लेक्स बॉक्स में दो चीज़ें होती हैं, एक होती है Flex Container, एक होते हैं Flex Items. Flex Container की अलग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, Flex Items की अलग प्रॉपर्टीज़ होती हैं। हमने Flex Container की एक प्रॉपर्टी के बारे में बात की थी जिसका नाम है Flex Direction, और आज हम एक और प्रॉपर्टी के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है Flex Wrap. ओके, आज के इस वीडियो में Flex Wrap के बारे में बात करेंगे। इसको एक एग्जांपल समझते हैं और ये क्या करता है उसको समझते हैं। ओके, अभी मैंने क्या किया था, मेरे पास पांच बॉक्सेस थे। ओके, पांच डिव थे, और मैंने क्या किया था, कुछ नहीं किया था। जो इसका कंटेनर है, जो मेरा Flex Container है, उसको मैंने डिस्प्ले दे दिया था फ्लेक्स, और बाय डिफ़ॉल्ट ऑटोमेटिकली क्या हो रहा था यहाँ पे, मेरा बॉक्स वन से लेके बॉक्स फाइव तक अलाइन हो रहे थे लेफ्ट से राइट तक। ओके, अभी तक कुछ नहीं हो रहा। अब आपने एक बात नोटिस की कि ये जो स्पेस ले रहा है ये ऑटोमेटिकली ले रहा है, लाइक बॉक्स वन इतना स्पेस लेगा, बॉक्स टू इतना लेगा, बॉक्स थ्री इतना लेगा। हमने इसको कोई विड्थ नहीं दी। हमने आप अगर आप ध्यान से देखें हमने किसी भी बॉक्स को कोई विड्थ नहीं दी। ओके, अगर मैं इसके कंटेंट को थोड़ा कम कर दूं, फॉर एग्जांपल पहले दो बॉक्स हैं जो इनके इसके पैराग्राफ को मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। ओके, तो क्या होगा, बॉक्स वन और बॉक्स टू इतनी स्पेस लेंगे और box three, box four, box five ज़्यादा स्पेस लेंगे, तो ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर रहा है स्पेस को। ओके, ये तो हो गई कि फ्लेक्स बॉक्स अभी काम किस तरह से कर रहा है हमारे बिना कुछ किए। अब बात करते हैं, अब इसको इंस्पेक्ट करके देखता हूँ कि box one, box two, box three कितना, कितनी विड्थ है इनकी। ओके, तो ये ऑटोमेटिकली कितनी विड्थ ले रहे हैं, थ्री सेवेंटी फोर पिक्सल्स की। ओके, आप देख सकते हैं थ्री सेवेंटी फोर पिक्सल्स की विड्थ ले रहे हैं। बट फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि बॉक्स वन इन सभी बॉक्सेस की विड्थ हो फाइव हंड्रेड पिक्सल्स, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जितने भी बॉक्स हैं मैंने हर एक बॉक्स को एक क्लास दिया बॉक्स। ओके, तो मैं इसको सेलेक्ट कर सकता हूँ हर एक बॉक्स को डॉट बॉक्स लगा के। अगर मैं यहाँ पे हर एक बॉक्स को यहाँ पे विड्थ दे दूँ फॉर एग्जांपल 500 पिक्सल्स की, ओके, तो अभी भी आप देखिए यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं है, अभी भी उतना ही है, बॉक्स वन की विड्थ उतनी है, बॉक्स टू की भी उतनी है। ऐसा क्यों हो रहा है? अगर मैं देखूँ अभी इंस्पेक्ट करके, अगर मैं बॉक्स वन को इंस्पेक्ट करके देखूँ तो आप देख सकते हैं अभी भी इसकी विड्थ 374 पिक्सल्स ही है। ओके, तो ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए फ्लेक्स बॉक्स में ऐसा ही होता है, ठीक है, अगर हम इसको रैप ना करें, ठीक है। अब अगर हम चाहते हैं कि ऐसा ना हो, मतलब हम चाहते हैं कि 500 पिक्सल्स की विड्थ ही लें, तो मैं क्या कर सकता हूँ, जो फ्लेक्स कंटेनर है, मतलब जो मेरा बॉक्स रैपर है, इसको मैंने डिस्प्ले दी फ्लेक्स, यहाँ पे मैं एक प्रॉपर्टी लिख सकता हूँ जिसका नाम है Flex Wrap, Flex Wrap, okay, और इसकी Flex Wrap को मैं कर देता हूँ रैप। ओके, और Flex Wrap रैप क्या करेगा, देखिए क्या कर रहा है ये, इसको नीचे कर रहा है, नीचे रैप कर रहा है। ओके, ये बाकी जो कंटेंट है मेरा, लाइक इसको बॉक्स वन को 500 pixels, box two 500 pixels, box three 500 pixels, जो बचा था वो नीचे मेरे पास आ रहा है। ओके, अगर मैं अब देखूँ इसकी विड्थ 500 पिक्सल्स की विड्थ है। ओके, अब बात करते हैं बॉक्स ये Flex Wrap काम कैसे करता है। अब देखिए Flex Wrap काम कैसे करता है। लास्ट वीडियो में हमने बात की थी कि जो भी हमारा कंटेंट होता है वो Main Axis की तरफ फ्लो करता है। ओके, लाइक अगर हमने बॉक्स वन यहाँ पे आया तो बॉक्स टू यहाँ पे आएगा, क्योंकि बाय डिफॉल्ट जो हमारी Flex Direction होती है वो होती है रो, और Main Axis होती है हमारी लेफ्ट से लेके राइट तक, और हमारा कंटेंट भी कैसे फ्लो करता है लेफ्ट से राइट तक। बट अगर हम Flex Wrap को ऑन कर देंगे, मतलब Flex Wrap को रैप कर देंगे, तो जो मेरा कंटेंट आएगा, जो बाकी कंटेंट आएगा वो नीचे आएगा, नीचे मतलब Cross Axis की डायरेक्शन में। ओके, किसकी डायरेक्शन में आएगा, Cross Axis की डायरेक्शन में। ओके, अब बॉक्स फोर और बॉक्स फाइव नीचे आया ना, तो Cross Axis की डायरेक्शन में आया है दोनों। अब यहाँ पे एक और चीज़ कर सकते हैं हम, हम अगर मैं यहाँ पे लिखूँ Flex Wrap रैप रिवर्स, मेरे पास एक और प्रॉपर्टी है रैप रिवर्स। अब ये रैप रिवर्स क्या करेगा, देखिए ये रैप रिवर्स जो Cross Axis है ना, इसकी डायरेक्शन को चेंज कर देगा। क्रॉस अभी कैसे है डायरेक्शन इसकी, टॉप से बॉटम। अगर मैं रैप रिवर्स कर दूंगा तो ये डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, बॉटम से टॉप हो जाएगी। ओके, मतलब ये जो क्रॉस स्टार्ट है वो नीचे से होगा और क्रॉस एंड ऊपर होगा, और मेरा कंटेंट कहाँ पे जाएगा, ऊपर जाएगा। ठीक है, अभी यहाँ पे बॉक्स फोर और बॉक्स फाइव कहाँ पे जा रहे हैं, Cross Axis की डायरेक्शन में ऊपर। Cross Axis की डायरेक्शन कैसे चेंज हुई, Flex Wrap को रैप रिवर्स करके। ओके, I hope आपको समझ आया होगा कि ये काम कैसे हो रहा है। ओके, तो अभी मैं इस रैप रिवर्स को यहाँ पे कमेंट आउट कर देता हूँ, अभी पहले जैसा हो चुका है। और यहाँ पे एक और चीज़ करता हूँ मैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे भी तीन बॉक्सेस की ही बात करता हूँ, अभी दो बॉक्सेस को भी हटा देता हूँ यहाँ से ताकि हमें थोड़ा देखने में आसान हो। ओके, अब इन तीनों को 500 पिक्सल्स की मैंने क्या दी हुई है, विड्थ दी हुई है, और ये कम अच्छे से आ रहे हैं 500 पिक्सल्स में। अब यहाँ पे एक काम करता हूँ मैं, अभी हमने जो कंटेनर है इसको, इसको कोई हाइट नहीं दी। अब इसको हाइट दे के देखते हैं और हाइट दे के देखते हैं कि क्या होता है। ओके, जो बॉक्स रैपर है ना, इसको मैं हाइट दे देता हूँ। हाइट दे दी फॉर एग्जांपल मैंने 500 पिक्सल्स की। अब देखिए मैंने इसको 500 पिक्सल्स की हाइट दी और ये कंटेंट मेरा स्ट्रेच हो रहा है। बाय डिफ़ॉल्ट Flexbox का बिहेवियर ऐसा ही होता है, जब हम इसको हाइट देंगे तो ये पूरी हाइट लेगा, ये बाय डिफ़ॉल्ट पूरी हाइट लेगा। ओके, बट आप अलग-अलग, बट आप यहाँ पे हर एक बॉक्स, हर एक बॉक्स को आप हाइट दे सकते हैं अपने मनपसंद की। ओके, तो आप ऐसे 300 पिक्सल की मैंने हाइट दे दी। ओके, आप ऐसा काम कर सकते हैं। तो मैंने आपको बताना था कि बाय डिफ़ॉल्ट बॉक्स रैपर में अगर आप हाइट देंगे तो वो उसके जो Flex Items होंगे वो कंप्लीट हाइट ले लेंगे। ओके, अभी मैं इसको हाइट हटा देता हूँ यहाँ से, ये मैंने सर-, सिर्फ आपको समझाने के लिए बताया। अब थोड़ी और प्रैक्टिस करते हैं Flex Direction और Flex Wrap को यूज़ करके। ओके, तो मैं क्या करता हूँ, इसको फिर से इस इन दोनों को यहाँ पे ले आता हूँ। ओके, ओके, 5 बॉक्स आ रहे हैं मेरे पास और Flex Wrap अभी कुछ भी नहीं है। अब यहाँ पे मुझे करना क्या है, और बाय बाय the way जो Flex Wrap की बाय डिफ़ॉल्ट जो प्रॉपर्टी होती है वो बता देता हूँ मैं। Flex Wrap by default set होता है नो रैप पे। ओके, बाय डिफ़ॉल्ट ये रहता है, बट हम इसको रैप या फिर रैप रिवर्स कर सकते हैं। ऑलराइट, अब यहाँ पे एक और चीज़ के बारे में बात करते हैं, वो क्या है, फॉर एग्जांपल मैं Flex Direction को चेंज कर देता हूँ। ओके, मैं Flex Direction को चेंज कर देता हूँ, like Flex Direction, Flex Direction को मैं चेंज करके कर देता हूँ कॉलम फॉर एग्जांपल। और जैसे मैं Flex Direction को कॉलम करूँगा तो देखते हैं क्या होगा। तो यहाँ पे Flex Direction कॉलम करी तो Main Axis कहाँ से चली, हो, क्या से क्या हो जाएगी, टॉप से बॉटम हो जाएगी Main Axis. और मेरा कंटेंट कैसे फ्लो करेगा, टॉप से बॉटम तक फ्लो करेगा। अगर मेरा कंटेंट टॉप से बॉटम तक फ्लो करेगा तो बॉक्स वन ऊपर आएगा, बॉक्स टू नीचे आएगा। और ये 500 पिक्सल्स की विड्थ क्यों आ रही है, क्योंकि मैंने यहाँ पे 500 पिक्सल्स की विड्थ दी है।
अब ये कुछ इस तरह से हो रहा है और यहाँ पे मैंने इस कंटेनर को कोई हाइट नहीं दी अभी, तो इसलिए जितनी हाइट इसको चाहिए उतनी हाइट ये ले रहा है। फॉर एग्जांपल मैं इसकी हाइट फिक्स कर दूँ, इसकी हाइट मैं कर देता हूँ यहाँ पे 400 पिक्सल्स, फॉर एग्जांपल 400 पिक्सल्स की मैंने हाइट कर दी। ओके, अब देख सकते हैं 400 पिक्सल्स की हाइट करके मेरा कंटेंट क्या हो रहा है, ओवरफ्लो हो रहा है यहाँ से। ओके, मैं नहीं चाहता मेरा कंटेंट ओवरफ्लो हो, मैं चाहता हूँ अगर ये रैप हो जाए, मतलब जब इसकी हाइट पूरी हो तो रैप हो जाए। ओके, अब मैं यहाँ पे Flex Wrap अगर यूज़ करूँ, ठीक है, Flex Wrap और यहाँ पे रैप लिखूँ, अभी मैं इसको सेव नहीं करता, पहले आप सोचिए क्या होगा, इस वीडियो को पोस्ट करके सोचिए क्या होगा। ओके, मैं बताता हूँ क्या होगा। अब देखिए क्या होगा यहाँ पे, जब Flex Wrap को रैप करूँगा तो मेरा कंटेंट किस डायरेक्शन में जाएगा, जो लाइक ये नीचे वाले बॉक्स है किस डायरेक्शन में जाएंगे, Cross Axis की डायरेक्शन में जाएंगे। और जब मेरी Flex Direction कॉलम है तो Cross Axis कहाँ पे होती है, फ्लेक्स Main Axis के परपेंडिकुलर, मतलब राइट साइड में जाएगा ये सारा कुछ। ओके, अब अगर मैं इसको सेव करता हूँ और अब मैं देखूँ तो देखिए ये बॉक्स फोर और बॉक्स फाइव कहाँ जा रहे हैं, राइट साइड में जा रहे हैं। ओके, I hope आपको ये क्लियर हो रहा होगा कि ये काम कैसे हो रहा है। ओके, अब मैं बताता हूँ रैप रिवर्स करके क्या होगा। ओके, अब मैं इसको सेव नहीं करता, आप इस वीडियो को पोस्ट कीजिए और सोचिए क्या होगा। ओके, मैं बताता हूँ क्या होगा। मैंने क्या कहा, रैप रिवर्स क्या करता है, जो Cross Axis की डायरेक्शन को चेंज करता है, मतलब जो मेन स्टार्ट होता है, जो क्रॉस स्टार्ट होता है उसको क्रॉस एंड बना देता है, और जो क्रॉस एंड होता है उसको क्रॉस स्टार्ट बना देता है। मतलब ये एरो यहाँ से घूम के इस साइड आ जाएगा। ओके, और जो मेरा जो बॉक्स है, जो नीचे वाले ये बॉक्स हैं, ये कहाँ पे आ जाएंगे, ये भी लेफ्ट साइड में आ जाएंगे। ओके, और मैं इसको जैसे मैं इसको क्या करता हूँ, इसको सेव करता हूँ, इसको देखता हूँ, तो आप देख सकते हैं ये बॉक्स कैसे आ रहे हैं लेफ्ट साइड में। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि फ्लेक्स बॉक्स में ये प्रॉपर्टीज़ कैसे काम करते हैं। वो इसलिए कंफ्यूज होते हैं क्योंकि उनको कंसेप्ट नहीं पता होता है कि ये कैसे काम करते हैं। तो मैं आपको बता रहा हूँ कैसे काम करते हैं और क्या किस प्रॉपर्टी को लगाने से क्या होता है। एक्चुअली में फ्लेक्स बॉक्स में सारा काम ही इन दोनों एक्सिस का है, Main Axis और Cross Axis. इन दोनों के बारे में आपको पता ही पता होना चाहिए और मैं आपको साथ के साथ बता रहा हूँ कि ये काम कैसे हो रहा है। ओके, इसलिए आपको समझने में ज़्यादा परेशानी नहीं होगी और आप इसको अच्छे से समझ पा रहे होंगे। ओके, तो ये था Flex Wrap और Flex Direction. अब I hope आप इसमें आज के बाद कभी कंफ्यूज नहीं होंगे Flex Direction कैसे काम करती है, Flex Wrap कैसे काम करता है और इन दोनों के साथ कैसे कैसे काम होता है। Okay, and thank you so much guys for watching this video. Next video में हम बात करेंगे कुछ और फ्लेक्स कंटेनर की प्रॉपर्टीज़ के बारे में। Thank you so much. Hey everyone, welcome back. हम फ्लेक्स बॉक्स पढ़ रहे थे और फ्लेक्स बॉक्स में पहले ही चार वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ, जिसमें हमने फ्लेक्स बॉक्स के फ्लेक्स कंटेनर की कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात की थी। हमने बात की थी Flex Direction और Flex Wrap के बारे में। I hope आपको अभी तक Flex Wrap और Flex Direction अच्छे से समझ आ चुका होगा।
आज की इस वीडियो में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी के बारे में बात करेंगे, जो कि है Justify Content. इसको हम बेहद ज़्यादा यूज़ करते हैं जब हम फ्लेक्स बॉक्स का यूज़ करते हैं। तो बात करते हैं Justify Content करता क्या है। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, आपको मार्कअप दिखा देता हूँ। एक बॉक्स रैपर है, उसके अंदर पाँच बॉक्स हैं, ओके। और जो बॉक्स रैपर था और उस बॉक्स रैपर को मैंने डिस्प्ले दिया फ्लेक्स, तब ये क्या बन रहा है, फ्लेक्स कंटेनर, और उसके अंदर वाली आइटम्स हैं Flex Items, ओके। तो ये मैं पिछले आपको तीन चार वीडियो से एक ही चीज़ बता रहा हूँ, ओके। अब बात करते हैं कि अब हमें करना क्या है, ओके। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ आपको समझाने के लिए, मैं यहाँ पे जो तीन ही बॉक्सेस रहने देता हूँ, मैं दो बॉक्सेस को यहाँ पे कमेंट आउट कर देता हूँ। कंट्रोल प्लस फॉरवर्ड स्लैश से कमेंट आउट हो चुके हैं। अभी आप देख सकते हैं स्पेस क्या ले रहा है, ऑटोमेटिकली इतना स्पेस ले रहा है, बॉक्स वन इतना स्पेस ले रहा है, बॉक्स टू इतना ले रहा है, बॉक्स थ्री इतना ले रहा है। अब मैं क्या करता हूँ गाइस, यहाँ पे यहाँ पे हर एक बॉक्स को विड्थ दे दे विड्थ दे देता हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने हर एक बॉक्स को विड्थ दे दी थ्री हंड्रेड पिक्सल्स की, ओके। तो हर एक बॉक्स को जब मैं थ्री हंड्रेड पिक्सल्स की विड्थ दे दी तो आप देख सकते हैं यहाँ पे राइट साइड में काफ़ी ज़्यादा स्पेस मेरे पास बच चुका है, ओके। अब मुझे इस स्पेस को यूटिलाइज़ करना है, ओके। तो इसको, इस स्पेस को अच्छे से यूटिलाइज करने के लिए हम प्रॉपर्टी यूज़ कर सकते हैं Justify Content. अब Justify Content काम कैसे करता है, ओके, इसको ये देखने से पहले कि ये काम कैसे करता है मैं आपको रिवाइज करवा देता हूँ। Flex Direction में क्या होता है, बाय डिफ़ॉल्ट हमारी Flex Direction होती है रो, जिसमें क्या होता है, एक होती है Cross Axis, एक होती है Main Axis. Main Axis होती है लेफ्ट से राइट तक, Cross Axis होती है ऊपर से नीचे तक, ओके, इतना होता है। अब यहाँ पे Justify Content करना है मुझे, तो Justify Content किसकी प्रॉपर्टी है, फ्लेक्स कंटेनर की प्रॉपर्टी, ओके। मतलब फ्लेक्स कंटेनर कौन है मेरा, बॉक्स रैपर, ओके। जो आपको ग्रे बॉर्डर दिख रहा है ये है मेरा फ्लेक्स कंटेनर जो कि है बॉक्स रैपर। अब मैं इस बॉक्स रैपर में क्या करूँगा, यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ Justify Content, ओके। अब ध्यान से सुनना, Justify Content क्या करेगा। Justify Content हमारे फ्लेक्स आइटम्स को अलाइन करेगा Main Axis की तरफ। मैं फिर से बोल रहा हूँ, Justify Content हमारे फ्लेक्स आइटम्स को अलाइन करेगा Main Axis की तरफ। Main Axis कहाँ है मेरी, ये रही Main Axis, ओके। अब मैं क्या कर सकता हूँ, देखिए Justify Content के बाय डिफॉल्ट Justify Content रहता है फ्लेक्स स्टार्ट, ठीक है। फ्लेक्स स्टार्ट का मतलब होता है जहाँ से मेरी Main Axis स्टार्ट हो रही है, बाय डिफॉल्ट मेरा कंटेंट सारा वहाँ पे रहेगा, ओके। ऐसी फ्लेक्स स्टार्ट है, एक है मेरे first flex end. Flex end का मतलब जहाँ पे मेरी Main Axis ख़त्म हो रही है वहाँ पे मेरा सारा कंटेंट आ जाएगा, ओके। एक है मेरे पास सेंटर, ओके। तो सेंटर में क्या होगा, Main Axis के बीच में मेरा आइटम, मेरा जो फ्लेक्स आइटम्स है वो आ जाएंगी, ओके। इन तीनों को हम इतना यूज़ नहीं करते, जो हम बेहद ज़्यादा जरूर यूज़ करते हैं वो है स्पेस बिटवीन, ओके।
स्पेस बिटवीन। स्पेस बिटवीन क्या करेगा, स्पेस ऐड कर देगा, ओके, मेरे जितने फ्लेक्स आइटम्स हैं उनके बीच में। ओके, तो आप देख सकते हैं जितना स्पेस यहाँ पे है उतना स्पेस ही मेरे पास यहाँ पे है। ओके, अगर यहाँ पे मेरे पास तीन बॉक्स ना होते, पांच बॉक्स होते, तो ये पांच बॉक्सेस के बीच में इक्वली स्पेस यहाँ पे डिवाइड हो जाता। ओके, I hope आपको समझ में आ रहा होगा स्पेस बिटवीन क्या काम कर रहा है। अभी यहाँ पे एक और काम कर सकते हैं हम, स्पेस बिटवीन, और एक बहुत पॉपुलर है वो है space around. Okay, space around से क्या होगा, स्पेस बिटवीन में जो फर्स्ट बॉक्स और फिफ्थ बॉक्स के साइड में स्पेस नहीं आ रहा था, अभी क्या हो रहा है, अब हर एक के अराउंड स्पेस है, इक्वल स्पेस है। ओके, यहाँ पे जितना स्पेस बॉक्स वन के लेफ्ट और राइट पे है उतने स्पेस बॉक्स टू के लेफ्ट और राइट में है, उतने स्पेस बॉक्स थ्री के लेफ्ट और राइट में है। और अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ space between, okay, space between में क्या हो रहा था, बॉक्स वन के लेफ्ट में कोई स्पेस नहीं और बॉक्स फाइव के राइट में कोई स्पेस नहीं है। ओके, I hope आपको समझ आ चुका होगा ये प्रॉपर्टीज हमने कैसे यूज़ की। ओके, अब इसकी थोड़ी और प्रैक्टिस करते हैं। ओके, अब इसको थोड़ा, इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ एक पल के लिए। अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, अब Flex Direction के साथ खेलता हूँ मैं। ओके, तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे Flex Direction मैंने कर दी कॉलम। ओके, Flex Direction मैंने कॉलम कर दी, या कॉलम छोड़िए मैं रो रिवर्स कर देता हूँ। ठीक है, रो रिवर्स करूँगा तो क्या हो जाएगा मैं आपको दिखा देता हूँ। Flex Direction अगर मैं रो रिवर्स कर दूंगा, ओके, ये तो बहुत आसान है। अब मुझे करना क्या है, अब जो Justify Content है, जो Justify Content वो बाय डिफ़ॉल्ट क्या क्या रहता है, फ्लेक्स स्टार्ट। फ्लेक्स स्टार्ट का मतलब जहाँ से मेरी Main Axis स्टार्ट हो रही है मेरा कंटेंट वहाँ पे रहेगा। ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा कंटेंट कुछ इस तरह से अलाइन हो रहा है। अब अगर मैं इसको कमेंट आउट भी कर दूँ ना, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट क्या रहता है, फ्लेक्स स्टार्ट। ओके, ऐसे ही अगर मैं यहाँ पे फ्लेक्स एंड कर दूंगा, फ्लेक्स एंड कर दूंगा तो यहाँ पे अब Main Axis मेरी कहाँ पे ख़त्म हो रही है, यहाँ पे ख़त्म हो रही है, तो मेरा सारा कंटेंट आ गया, आ चुका है यहाँ पे। ओके, बॉक्स वन यहाँ से स्टार्ट हुआ, ख़त्म कहाँ पे हो रहा है, यहाँ पे। ओके, I hope आपको समझ में आ रहा होगा ये काम कैसे हो रहा है। ये सारा खेल Main Axis का है। Justify Content की बात करेंगे तो आपको मेन एक्सिस की, Main Axis पे ध्यान देना है। ओके, और मेन एक्स और Main Axis पे ध्यान दोगे तो आपका Flex Direction की तरफ तो अपने आप ध्यान जाएगा, क्योंकि Flex Direction आपकी Main Axis की डायरेक्शन को चेंज कर सकती है। ओके, काफ़ी सिंपल है। अब यहाँ पे एक और चीज़ देखते हैं। अब यहाँ पे मैं इसको अभी फिर से एक पल के लिए कमेंट आउट कर देता हूँ और यहाँ पे Flex Direction मैं अभी कर देता हूँ column, for example. Okay, flex, flex direction column कर देता हूँ और Flex Direction कॉलम करूँगा मैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉलम करूँगा तो कुछ, कुछ इस तरह से मेरे पास आ रहा है। ओके, अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे इसको बॉक्स रैपर है ना, इसको हाइट दे देता हूँ। इसको मैं क्या देता हूँ, हाइट दे देता हूँ। फॉर एग्जांपल हाइट दे दी मैंने 900 पिक्सल्स की। ओके, तो 900 पिक्सल्स की हाइट दे दी। अब 900 पिक्सल्स की हाइट कुछ इस तरह से है। ओके, अभी Flex Direction क्या है, कॉलम। जब मेरी Flex Direction होगी कॉलम तो मेरा जो कंटेंट होगा वो किस तरह से अलाइन होगा, Main Axis की तरफ, मतलब ऊपर से नीचे की तरफ। अभी बिल्कुल वैसे ही हो रहा है, मेरा कंटेंट ऊपर से नीचे की तरफ अलाइन हो रहा है, बट यहाँ पे जो स्पेस है ना, नीचे स्पेस है, इसको मैं यूटिलाइज कर सकता हूँ। ओके, अब हमारी Main Axis बदल चुकी है, मतलब अगर हम यहाँ, अगर यहाँ पे मैं Justify Content यूज़ करूँ, Justify Content अगर फ्लेक्स एंड करूँ, तो ये कहाँ पे जाएगा कंटेंट मेरा, Main Axis की एंड में। ओके, अब Main Axis, अब Main Axis मेरी नीचे है, ठीक है, ऊपर से नीचे तक जा रही है। Main Axis कहाँ पे ख़त्म होगी जब Flex Direction कॉलम होगी, नीचे। ओके, तो मेरा कंटेंट भी कहाँ पे आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। ओके, ऐसे आप यूज़ कर सकते हैं different different properties. For example flex end use कर सकते हैं आप, यहाँ पे सेंटर यूज़ कर सकते हैं। ओके, सेंटर में आ जाएगा। ऐसे आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, स्पेस बिटवीन यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो आप ऐसे डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ यूज़ कर सकते हैं। ओके, ऑलराइट, तो ये था Justify Content. तो I hope आपको समझ में आ चुका होगा Justify Content हम कैसे यूज़ कर सकते हैं और इसका Main Axis के साथ क्या रिलेशन है। Okay, and thank you so much guys for watching this video. I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, मेरी इस प्लेलिस्ट को शेयर कीजिए ताकि इस प्लेलिस्ट पे थोड़े व्यूज़ बढ़ें। And thank you so much guys for watching this video. Hey everyone, welcome back. हम Flexbox की बात कर रहे थे और Flexbox की मैं पहले ही चार या पाँच वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ जिसमें हमने Flex Container की प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात की थी। हमने बात की थी Flex Direction के बारे में, हमने बात की थी Flex Wrap के बारे में, हमने बात की थी Justify Content के बारे में। ओके, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Align Items के बारे में। Align Items कैसे काम करती है, हम Align Items के बारे में बात करेंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। तो मैं दिखा देता हूँ स्टाइल डॉट सी एस एस में कुछ भी नहीं किया मैंने, सिर्फ और सिर्फ Flex Container को डिस्प्ले दिया फ्लेक्स। ओके, और एक और बात, अगर आपने पहले वाली वीडियोस नहीं देखी तो प्लीज़ पहले वाली वीडियोस देखिए, तभी आपको समझ आएगा इस वीडियो में मैं क्या बात कर रहा हूँ। मैंने पहले वाली वीडियोस में अच्छे से एक्सप्लेन किया Flexbox की प्रॉपर्टीज़ को। ओके, और मैं इस प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। अब Flexbox की बात करते हैं हम। अभी तक मैंने कुछ नहीं किया, सिर्फ कंटेनर को क्या दिया है, फ्लैक्स डिस्प्ले दिया फ्लेक्स, और बाय डिफ़ॉल्ट ये कुछ इस तरह से मेरे पास आ रहा है। ओके, अब मैं क्या करता हूँ, ये जो बॉक्स रैपर है ना, ये जो बॉक्स रैपर है मतलब जो मेरा Flex Container है, इसको मैं हाइट दे देता हूँ और इसको हाइट देता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं फॉर एग्जांपल मैं इसको हाइट देता हूँ 700 पिक्सल्स की। ओके, जैसे मैं 700 पिक्सल्स की हाइट दूंगा, आप यहाँ पे देखिए ये बिल्कुल नीचे तक स्ट्रेच हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है, इसको समझते हैं।
तो Flexbox में हमारे पास एक टर्म होती है जिसको बोलते हैं अलाइन आइटम। ओके, और लास्ट वीडियो में हमने बात करी Justify Content. कई लोग Justify Content और अलाइन आइटम में कंफ्यूज होते हैं, आपने कंफ्यूज नहीं होना, मैं बताता हूँ क्या होता है। देखिए Justify Content में क्या होता है, जो हमारा आइटम्स अलाइन होती है वो Main Axis की तरफ होती हैं। ओके, बट Align Items में क्या होता है, जो हमारी आइटम्स होती हैं वो अलाइन होती हैं Cross Axis की तरफ। ओके, अभी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे Main Axis कहाँ से कहाँ तक है, लेफ्ट से राइट तक Main Axis है, ठीक है, क्योंकि बाय डिफॉल्ट Flex Direction क्या है, रो। जब Flex Direction रो होगी तो मेरी Main Axis कहाँ से कहाँ तक होगी, लेफ्ट से लेके राइट तक होगी। ओके, और Cross Axis कहाँ से होगी, ऊपर से लेके नीचे तक। ओके, और ये जो स्पेस दिख रहा है आपको, ये जो पूरा स्पेस ले रही है, ये किसकी वजह से ले रही है यहाँ तक पूरा स्पेस, ये इतना स्पेस ले रही है अलाइन आइटम की वजह से। अब यहाँ पे अलाइन आइटम में जो बाय डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टी सेट होती है वो होती है स्ट्रेच। ओके, हमारे पास एक प्रॉपर्टी होती है अलाइन आइटम, Align Items, और बाय डिफ़ॉल्ट ये क्या रहती है, स्ट्रेच। अगर मैं इसको ऐसे करूँगा तो कोई चेंजेस नहीं होंगे, स्ट्रेच ही रहेगी। बट यहाँ पे और भी है, मैं और भी चीज़ें यूज़ कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यूज़ कर सकता हूँ फ्लेक्स स्टार्ट। फ्लेक्स स्टार्ट का मतलब क्या होता है, फ्लेक्स स्टार्ट का मतलब है जहाँ पे मेरी Cross Axis स्टार्ट हो रही है वहाँ पे सारी आइटम्स आ जाएंगी। ओके, तो मैं क्या करता हूँ, इसको लिखता हूँ मैं फ्लेक्स स्टार्ट। ओके, जैसे ही फ्लेक्स स्टार्ट लिखूंगा, आप देखिए यहाँ पे ये फ्लेक्स स्टार्ट में आ चुकी हैं। ओके, अब मैं क्या कर सकता हूँ, नीचे लिख सकता हूँ, इसको नीचे करने के लिए मैं यहाँ पे कर सकता हूँ फ्लेक्स एंड। ओके, अब मैं इसको फ्लेक्स एंड कर सकता हूँ। ओके, सेंटर में करने के लिए क्या कर सकता हूँ, सेंटर, काफ़ी सिंपल है, सेंटर, सेंटर में करने के लिए सेंटर कर सकता हूँ। ओके, तो इस तरह से आप Align Items को यूज़ कर सकते हैं। अब अगर मैं Flex Direction को चेंज कर दूँ, ओके, मैं इसको Align Items को यहाँ पे कमेंट आउट करता हूँ। मैं क्या करता हूँ, अब मैं ना Flex Direction को चेंज कर देता हूँ, Flex Direction को कॉलम कर देता हूँ। ओके, जैसे ही मैं इसको Flex Direction को कॉलम करूँगा, मेरी आइटम्स ऊपर से नीचे तक कुछ इस तरह से अलाइन हो जाएंगी। ओके, तो ये बात तो ठीक है। जैसे पर एक चीज़ देखिए आप, जैसे ही मैं Flex Direction कॉलम करूँगा, Cross Axis क्या हो जाएगी, Cross Axis हो जाएगी इसकी लेफ्ट से लेकर राइट तक। ओके, Cross Axis कहाँ से कहाँ तक हो जाएगी, लेफ्ट से राइट तक। ओके, अब अगर मैं यहाँ पे क्या करूँ, Align Items करूँ, Align Items यहाँ पे करूँ फ्लेक्स स्टार्ट। ओके, तो आप देखना क्या होगा, तो फ्लेक्स स्टार्ट जितने इसको रिक्वायर्ड थी उतना ही स्पेस ले रही है। क्यों ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि अभी मेरी Cross Axis कहाँ से कहाँ तक हो चुकी है, लेफ्ट से राइट तक। ओके, मतलब ये स्टार्टिंग तक ही रहेगा, ये जहाँ पे मेरी Cross Axis स्टार्ट हो रही है ये वहीं तक रहेगा। ओके, मैं ऐसे क्या कर सकता हूँ, फ्लेक्स एंड कर सकता हूँ। जैसे ही फ्लेक्स एंड करूँगा यहाँ पे आ जाएगा, अगर मैं सेंटर करूँगा तो बीच में आ जाएगा। ओके, सेंटर में करूँगा तो बीच में आ जाएगा। ऑलराइट, I hope आपको समझ में आ चुका होगा ये काम कैसे हो रहा है। फ्लेक्स, Justify Content और Align Items में क्या डिफरेंट है। Justify Content काम करते हैं Main Axis पे और Align Items काम करता है Cross Axis पे। Thank you so much guys for watching this video.
Hey everyone, welcome back. हम Flexbox के बारे में बात कर रहे थे और अभी तक Flexbox की हम काफ़ी प्रॉपर्टीज़ देख चुके हैं फ्लेक्स कंटेनर की। हम फ्लेक्स कंटेनर में बात कर चुके हैं Flex Direction के बारे में, Flex Wrap के बारे में, Justify Content, Align Items, Align Content, इन सभी प्रॉपर्टीज़ के बारे में हम बात कर चुके हैं। अगर आपने पुरानी वीडियोस नहीं देखी तो प्लीज़ पुरानी वीडियोस जाके देखिए। इस पूरे कोर्स का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। ओके, अब बात करते हैं Flex Flow की। तो Flex Flow आज के हम लास्ट प्रॉपर्टी के बारे में बात करेंगे जो कि फ्लेक्स कंटेनर की प्रॉपर्टी होगी। नेक्स्ट वीडियो से हम बात करेंगे Flex Items की प्रॉपर्टी के बारे में। ओके, अब Flex Flow शॉर्ट हैंड है दो प्रॉपर्टीज को एक साथ लिखने के लिए। अगर आप Flex Direction और Flex Wrap को एक साथ लिखना चाहते हैं तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं Flex Flow. For example Flex Flow, Flex Flow अगर मैं लिखूंगा रो और रैप, मतलब Flex Direction मुझे रो करनी है, रो, और फ्लैक्स और रैप, Flex Wrap मुझे रैप करना है, मुझे मतलब कि रैप ऑन करना है। तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, इसको अब कमेंट आउट कर सकता हूँ और मैं इस प्रॉपर्टी से इन दोनों प्रॉपर्टीज को एक साथ लिख सकता हूँ। ओके, तो वही सेम चीज़ हो रही है। अगर मैं यहाँ पे लिखूंगा नो रैप तो ये नो रैप हो जाएगा। ओके, तो ये नो रैप हो रहा है। और यहाँ पे अगर मैं लिखूंगा फॉर एग्जांपल कॉलम, तो यहाँ पे Flex Direction क्या हो जाएगी, कॉलम हो जाएगी। ओके, और यहाँ पे, यहाँ पे अगर मैं लिखूंगा रैप, तो यहाँ पे अभी रैप करने के लिए मैं यहाँ पे इसको हाइट दे देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे रैप हो रहा है। ओके, तो Flex Flow बहुत आसान है अगर आपने Flex Direction को और Flex Wrap को एक साथ लिखना है। ओके, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ रैप रिवर्स, तो यहाँ पे रैप रिवर्स हो जाएगा। ओके, तो काफ़ी सिंपल है Flex Flow. अगर आपको Flex Direction और Flex Wrap के बारे में पता है तो ये आपको समझ आ चुका होगा अच्छे से। इस मैंने ज़्यादा एम्फोसिस नहीं किया क्योंकि पिछली वीडियोस में Flex Direction और Flex Wrap को अच्छे से समझा चुका हूँ। I hope आपको इस वीडियो में समझ आ चुका होगा आ, क्या काम है Flex Flow का। ठीक है, शॉर्ट हैंड है बस ये दो प्रॉपर्टीज को लिखने का, Flex Direction और Flex Wrap को। Thank you so much guys for watching this video. Hey everyone, welcome back. हम Flexbox की बात कर रहे थे और लास्ट वीडियो में हमने फ्लेक्स कंटेनर की सारी प्रॉपर्टीज़ ख़त्म कर ली थी। आज हम बात करेंगे Flex Items की प्रॉपर्टीज़ के बारे में। ये जो आपको पर्पल बॉक्स दिख रहा है ये है मेरा फ्लेक्स कंटेनर, और फ्लेक्स कंटेनर के अंदर होती है हमारे पास Flex Items. Okay, for example यहाँ पे ये जो आपको ग्रे कलर का बॉर्डर दिख रहा है ये है मेरा फ्लेक्स कंटेनर, और इसके अंदर जो मेरी बॉक्सेस हैं इसको मैं बोलूँगा Flex Items. अभी तक जितनी भी प्रॉपर्टीज़ हम लगा रहे थे वो लगा रहे थे इस कंटेनर पे। ओके, जो फ्लेक्स कंटेनर है इस पे लगा रहे थे। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे Flex Items की प्रॉपर्टीज़ के बारे में। आज के इस वीडियो में पहली फ्लेक्स आइटम की प्रॉपर्टी होगी जो हम सीखेंगे वो है Align Self. Align Self, okay, तो इसको समझते हैं। और एक और बात, अगर आपने पुरानी वीडियोस नहीं देखी फ्लेक्स आई फ्लेक्स बॉक्स की तो उसे देखिए ताकि आपको ये वीडियो अच्छे से समझ आए। ओके, और मैं इस कोर्स का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अब बात करते हैं, मैं पहले आपको थोड़ा सा मार्कअप दिखा देता हूँ। तो एक मेरे पास डिव है जिसको मैंने क्लास दी है बॉक्स रैपर, और इस डिव के अंदर मेरे पास पांच बॉक्सेस हैं। ओके, आप देख सकते हैं। लास्ट के जो दो बॉक्स हैं इन्हें मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। ओके, तो लास्ट के दो बॉक्सेस को कमेंट आउट कर दिया, अभी मेरे पास तीन बॉक्स हैं। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ये जो बॉक्स है ना इनको विड्थ दे देता हूँ यहाँ पे मैं, फॉर एग्जांपल इनको विड्थ दे देता हूँ मैं 400 पिक्सल्स की। ओके, 400 पिक्सल्स की विड्थ दे दी, और इस बॉक्स रैपर को मैं हाइट दे देता हूँ, यहाँ पे हाइट देता हूँ फॉर एग्जांपल 400 पिक्सल्स की हाइट दे दी। और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इतना सही है अभी तो हाइट दे दी मैंने। अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, अभी ये स्ट्रेच हो रहे हैं, तो आपको पता है मैंने फ्लेक्स कंटेनर के एक प्रॉपर्टी के बारे में बात की थी, Align Items. तो मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे सेंटर कर देता हूँ। ओके, तो सेंटर करूँगा तो ये सेंटर में आ चुका है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक और चीज़ यूज़ कर लेता हूँ, Justify Content. मैं Justify Content लिख लेता हूँ, for example space between. Okay, तो यहाँ पे बीच में स्पेस आ जाएगा। ओके, तो अभी क्या हो रहा है, यहाँ पे मेरा कुछ इस तरह से अलाइनमेंट हो रही है। अब मैं चाहता हूँ ये जो बॉक्स टू है ना, ये बीच में ना आए। जब मैंने क्या किया था यहाँ पे अलाइन आइटम सेंटर किया था, मैं चाहता हूँ ये सेंटर में ना आए। अभी आपको पता है जो Align Items है वो किसकी तरफ काम करता है, Cross Axis की तरफ काम करता है जो Align Items है मेरा। मैं चाहता हूँ कि ये जो बॉक्स टू है वो अलाइन ना हो, वो ऊपर ही रहे, जहाँ पे फ्लेक्स स्टार्ट हो रहा है ऊपर ही रहे। तो मैं क्या कर सकता हूँ, अब ये Align Self किसकी प्रॉपर्टी है, Align Self है फ्लेक्स आइटम की प्रॉपर्टी, और फ्लेक्स आइटम पे लगाऊंगा प्रॉपर्टी मैं, बॉक्स टू पे प्रॉपर्टी लगाऊंगा, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, Align Self. अब Align Self क्या करेगा, Align Self मेरी अलाइन आइटम को ओवरराइड करेगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे लिख सकता हूँ फ्लेक्स स्टार्ट। ओके, तो बॉक्स टू है वो ऊपर रह जाएगा। ओके, और फॉर एग्जांपल मैं लिख सकता हूँ फ्लेक्स एंड। ओके, तो ये नीचे आ जाएगा। ओके, तो ऐसे ऐसे आप कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं Align Self कर सकता हूँ स्ट्रेच। तो आप इसमें सारी प्रॉपर्टीज यूज़ कर सकते हैं जो आप Align Items में यूज़ करते थे। ओके, तो यहाँ पे स्ट्रेच हो जाएगा। ओके, I hope आपको समझ में आ रहा होगा Align Self कर क्या रहा है यहाँ पे। ओके, तो यही था Align Self, हम इसको कैसे काम कर सकते हैं। ओके, फॉर एग्जांपल आप कुछ ऐसा भी कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल बॉक्स वन को आपने Align Self दे दिया फ्लेक्स स्टार्ट, इसको आपने दे दिया सेंटर, और आपने इसको दे दिया फ्लेक्स एंड।
ओके, तो ये स्टार्ट में है, ये सेंटर में है, ये एंड में है। ओके, I hope आपको समझ आ चुका होगा कि Align Self कैसे काम करता है। ओके, तो ये किसको ओवरराइट करता है? ये ओवरराइट करता है इसको Align Items को, जो कि किसकी तरफ काम करती है, Cross Axis की तरफ काम करती है। Okay, hey everyone, welcome back. आज के इस वीडियो में हम फ्लेक्स आइटम की एक और प्रॉपर्टी के बारे में बात करेंगे जो कि है Order. लास्ट वीडियो में हमने बात की थी Align Self के बारे में। अगर आपने पुरानी वीडियोस नहीं देखी फ्लेक्स बॉक्स की तो पुरानी वीडियोस देखिए। मैं इन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। मैं इस पूरे कोर्स का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। और फ्लेक्स आइटम की एक प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो मैं दिखा देता हूँ मेरा पेज कैसा दिख रहा है, कुछ इस तरह से दिख रहा है मेरा पेज अभी। ओके, अब यहाँ पे आप चाहते क्या हो, देखिए यहाँ पे पहले बॉक्स वन आ रहा है, फिर बॉक्स टू आ रहा है, फिर बॉक्स थ्री आ रहा है। ओके, और हमने मार्कअप में भी कुछ इसी तरह से लिखा हुआ है। अगर मैं आपको मार्कअप दिखाऊं और HTML दिखाऊं, ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पहले बॉक्स वन लिखा है, फिर बॉक्स टू लिखा है, फिर बॉक्स थ्री लिखा है। अब आप चाहते क्या हो, आप ये चाहते हो कि आप HTML तो इसी ढंग से लिखें कि पहले बॉक्स वन लिखा, बॉक्स टू लिखा, फिर बॉक्स थ्री लिखा, बट आप चाहते हो कि विजुअली आपका बॉक्स टू पहले आए बॉक्स वन से, और बॉक्स वन की जगह बॉक्स टू आए और बॉक्स टू की जगह बॉक्स वन आए। ओके, आप कुछ ऐसा चाहते हो, बॉक्स वन, बॉक्स टू, फिर बॉक्स वन और फिर बॉक्स थ्री। तो ऐसा कैसे होगा? देखिए ऐसा हम कर सकते हैं, एक फ्लेक्स की एक प्रॉपर्टी है हमारे पास Order. ओके, तो आपको एक प्रॉपर्टी लगानी है Flex Items पे। ओके, बाय डिफॉल्ट Order रहता है वो रहता है जीरो। देखिए बॉक्स वन क्या है मेरी एक फ्लेक्स आइटम, इसका बाय डिफॉल्ट Order zero set है। ओके, ऐसी यही Order बॉक्स टू पे भी सेट है zero. Okay, by default order रहता है हमारा जीरो। ओके, तो अभी कोई चेंजेस नहीं होंगे, जैसा पहले था बिल्कुल वैसा ही है अभी। ओके, अब होता क्या है, अब ये Order अभी मेंटेन कैसे हो रहा है, जैसे हमने HTML लिखी है। ओके, बट हम CSS से भी इसको कर सकते हैं। कैसे करेंगे देखिए, अगर मैं बॉक्स टू को Order वन दे दूंगा, बॉक्स टू को Order वन दे दूंगा तो क्या होगा, देखिए बॉक्स वन का Order क्या है जीरो, ठीक है, तो सबसे पहले बॉक्स वन आ जाएगा। बॉक्स थ्री का भी Order क्या है जीरो, फिर बॉक्स थ्री आ जाएगा। इसका Order बड़ा है तो ये बाद में आएगा, ये बाद में शो होगा। अब आप देखना बॉक्स टू सबसे लास्ट में चला जाएगा। क्यों लास्ट में जा रहा है? क्योंकि इसका Order हमने बढ़ा दिया। ओके, तो आप इसके Order को खुद अपनी मर्जी से चेंज कर सकते हैं। ओके, अगर आप यहाँ पे टेन करेंगे तो भी ये लास्ट में आएगा, बस Order बड़ा होना चाहिए, वो बाद में आएगा। ओके, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे बॉक्स टू का Order मैं कर देता हूँ यहाँ पे टू, ठीक है, और यहाँ पे बॉक्स वन का Order कर देता हूँ मैं, बॉक्स टू का Order कर देता हूँ मैं वन। ओके, और बॉक्स थ्री का Order कर देता हूँ मैं ज़ीरो और बॉक्स वन का Order कर देता हूँ मैं टू, ठीक है। अब सबसे पहले क्या आएगा, बॉक्स थ्री, बॉक्स थ्री का Order क्या है ज़ीरो, फिर आएगा बॉक्स टू और फिर आएगा बॉक्स वन, ओके। तो ऐसे आ जाएगा ये, ओके। तो ये चेंजेस हो रहे हैं, ओके। अब मैं क्या चाहता हूँ, अब मैं चाहता हूँ सबसे पहले आए बॉक्स वन, बॉक्स टू, ठीक है। मैं सबसे पहले बॉक्स टू को चाहता हूँ तो बॉक्स टू का Order कर दूंगा मैं ज़ीरो, ओके। उसके बाद आए बॉक्स वन, मैं अगर बॉक्स वन का Order कर दूंगा मैं यहाँ पे वन, ओके। उसके बाद बॉक्स थ्री आए तो उसको Order मैं कर दूंगा यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल टू। तो अगर मैं इसको सेव करके देखूँ तो आप देख सकते हैं box two, box one, box three, okay. ये ज़रूरी नहीं है आपको ज़ीरो वन टू लेना, बस Order बड़ा होना चाहिए। फॉर एग्जांपल बॉक्स थ्री को सबसे बड़ा रखना है, फर्स्ट सबसे बड़ा मैं इसको फॉर एग्जांपल यहाँ पे फाइव भी रख सकता हूँ, ओके। बॉक्स टू को मुझे सबसे छोटा रखना है, सबसे छोटा मैं इसको टू भी रख सकता हूँ, और मुझे इसे बीच का रखना है तो उसे बीच में फोर भी रख सकता हूँ, ओके। तो कुछ इस तरह से इसका Order मेंटेन होगा, ओके। बट मैं रिकमेंड करूँगा कि अगर आपके लाइक चार ज़्यादा आइटम्स के साथ नहीं करते हम ये फ्लैक्स आइटम्स हमारे पास तीन चार पाँच ही होती हैं मोस्टली अगर रियल वर्ल्ड एप्लीकेशंस में, ओके। तो उसमें हम zero one two three four यही नंबर्स यूज़ करते हैं, ओके। I hope आपको Order समझ आ गया होगा, Order से काम कैसे होता है। अब आप सोच रहे होंगे इसको यूज़ कहाँ पे करेंगे। नेक्स्ट चैप्टर में हम अपना प्रोजेक्ट बनाएंगे तब इसका यूज़ कैसे बताऊंगा मैं आपको। जब हम अपनी वेबसाइट को रिस्पॉन्सिव बनाते हैं ना तो हम इसको यूज़ करते हैं, और एक और जगह यूज़ करते हैं हम इसको फॉर्म्स के साथ, ओके। जब हम प्रोजेक्ट में देखेंगे गाइस इसको हम कैसे ऑर्डर्स का हम यूज़ करेंगे मीडिया क्वेरीज के साथ, ओके। अभी आपको समझ आ चुका होगा कि Order काम कैसे करता है। Thank you so much guys for watching this video. Hey everyone, welcome back. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Flex Basis की। Flex Basis हमारी प्रॉपर्टी है फ्लेक्स आइटम की, और इसे अच्छे से समझना, इस वीडियो को ध्यान से देखना। जो बिगिनर लोग होते हैं वो कंफ्यूज होते हैं Flex Basis में और विड्थ में, ओके। तो Flex Basis कुछ कुछ विड्थ की तरह होती है बट वो विड्थ नहीं होती, ओके। तो मैं आपको एग्जांपल समझाता हूँ मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास क्या है, एक फ्लेक्स कंटेनर है। फ्लेक्स कंटेनर के अंदर पांच बॉक्सेस हैं, बॉक्स वन से लेके बॉक्स फाइव तक, ओके। अभी बॉक्स वन से बॉक्स फाइव तक मैंने किसी भी बॉक्स को कोई भी विड्थ सेट नहीं की, ओके। फॉर एग्जांपल अभी मैं हर एक बॉक्स को, ये जो डॉट बॉक्स क्लास है वो मेरे हर एक डिव के पास है, ओके। तो मैं क्या करता हूँ, हर एक बॉक्स को एक विड्थ दे देता हूँ, ओके। विड्थ देता हूँ फॉर एग्जांपल मैं 500 पिक्सल्स की, ओके। बट आप देखोगे विड्थ अभी भी उतनी है। अभी विड्थ उतनी ही क्यों है, क्योंकि मैंने यहाँ पे Flex Wrap को ऑन नहीं किया, ओके। Flex Wrap को अगर मैं रैप कर दूंगा तो यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे भी 500 पिक्सल्स की इनकी विड्थ हो चुकी है। अगर मैं इंस्पेक्ट करके अभी देखूँ और इसको मैं नीचे कर देता हूँ, ओके, आप देख सकते हैं अभी इसकी विड्थ हो चुकी है 500, ओके, तो ये थी विड्थ। अब बात करते हैं Flex Basis की। ओके, तो मैं Flex Wrap यहाँ से हटा देता हूँ एक पल के लिए। ओके, और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, विड्थ की जगह लिख देता हूँ यहाँ पे Flex Basis. ओके, आप Flex Basis में भी क्या कर सकते हैं, पिक्सल्स में यूनिट लिख सकते हैं, परसेंटेजेस में लिख सकते हैं। ओके, जैसे हम जो भी हम विड्थ में लिखते थे वो आप Flex Basis में लिख सकते हैं। ओके, Flex Basis में करूँगा तो भी आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी भी विड्थ उसकी कितनी है, 374 पिक्सल्स है, 500 नहीं हुई। जैसे ही मैं Flex Wrap को रैप करूँगा और क्या हो जाएगी, विड्थ हो जाएगी 500 पिक्सल्स। अब अभी आप सोच रहे होंगे कि विड्थ और Flex Basis सेम है, सेम नहीं है। और Flex Basis क्या है उसको ध्यान से सुनना, मैं क्या बोलूँगा। Flex Basis है इनिशियल लेंथ Main Axis की तरफ, मेरे फ्लेक्स आइटम की इनिशियल लेंथ Main Axis की तरफ। दोबारा सुनिए, मेरे फ्लेक्स आइटम की लेंथ, ये जो सा ये डार्क ब्लू है ये है मेरा फ्लेक्स आइटम, इसकी लेंथ Main Axis की तरफ, Main Axis मतलब लेफ्ट से लेके राइट तक, मतलब विड्थ। ओके, अभी इसकी अभी बाय डिफॉल्ट मेरी Main Axis कहाँ से कहाँ तक है, लेफ्ट से लेके राइट तक। ओके, और फ्लेक्स आइटम है मेरी ये। ओके, तो यहाँ से लेके मतलब इसकी विड्थ हो गई, अभी तो विड्थ हो गई इसकी। ओके, बट अगर मैं क्या करूँ, इसकी Flex Direction को कॉलम कर दूँ, Flex Direction को मैं कर दूँ कॉलम। ओके, अगर मैं Flex Direction को कॉलम करूँगा ना, जैसे मैं Flex Direction को कॉलम करूँगा, आप देखिए इसकी हाइट 500 हो चुकी है। मतलब 500 हाइट क्यों हो चुकी है वो मैं बताता हूँ। जैसे मैंने Flex Direction कॉलम की तो Main Axis कहाँ पे हो गई, ऊपर से लेके नीचे तक। और मैंने क्या कहा था, Flex Basis क्या होता है, Flex Basis होती है मेरी इनिशियल लेंथ Main Axis की तरफ। ओके, Main Axis ऊपर से नीचे है तो ये हाइट की अभी हाइट बन चुकी है। ओके, अभी हाइट आ रही है मेरे पास 500 पिक्सल्स की। ओके, तो मैं इसको पहले जैसा फिर से कर देता हूँ और अभी आपको पता लग गया Flex Basis है क्या। अब यहाँ पे अब यहाँ पे इस केस में Flex Basis किस, किसकी तरह काम करेगी, विड्थ की तरह। ठीक है, अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे विड्थ भी दे देता हूँ और Flex Basis भी रखता हूँ। ठीक है, फॉर एग्जांपल मैंने विड्थ दे दी फाइव फोर हंड्रेड पिक्सल्स की। ठीक है, अगर आप दोनों चीज़ें देंगे, विड्थ भी और Flex Basis भी, तो यहाँ पे Flex Basis की जीत होगी, Flex Basis ही काउंट होगा। ओके, Flex Basis ही काउंट होगा यहाँ पे। ओके, अगर मैं यहाँ पे Flex Direction कॉलम कर दूँ और यहाँ पे हाइट दे दूँ मैं इसको फॉर एग्जांपल 400 पिक्सल्स की, अभी भी यहाँ पे Flex Basis की वैल्यू ही काउंट होगी। ओके, 500 पिक्सल्स यहाँ पे आ चुका है। ओके, ऐसा नहीं है कि Flex Basis बड़ी है तो ये काउंट हो रही है, ऐसा नहीं है। फॉर एग्जांपल मैं इसको 300 कर देता हूँ तो अभी क्या होगा, अभी हाइट हो जाएगी इसकी 300। ओके, तो आपको पता लग चुका है कि Flex Basis है क्या एक्चुअल में और ये काम कैसे करता है। Flex Basis Main Axis की तरफ काम करता है। और यहाँ पे मैंने एक और वर्ड बोला था इनिशियल लेंथ, मतलब अगर यहाँ पे मैं फॉर एग्जांपल Flex Wrap यहाँ पे ऑफ कर दूँ, ओके, और Flex Direction को रो ही रहने देता हूँ मैं। ओके, तो यहाँ पे आप देखिए, इसको मैं यहाँ पे Flex Basis 500 कर देता हूँ और इसको यहाँ से कमेंट आउट कर देता हूँ। अब यहाँ पे मैंने कहने को 500 दिया, अभी 500 है तो नहीं ना। अभी यहाँ पे जब तक Flex Wrap ऑफ रहेगा तब तक ये श्रिंक होंगे। ओके, मतलब ये फ-, हम चाहते हैं 500 पिक्सल्स की मेरे पास लेंथ हो, बट अभी 500 पिक्सल्स की लेंथ नहीं हो सकती क्योंकि हमने रैप को ऑन ही नहीं किया। तो इसका मतलब 500 एक आइडिया है, एक हम चाहते हैं इतनी हो, अगर इतनी ना हो पाई तो विड्थ इससे कम ज़्यादा भी हो सकती है। ओके, I hope आपको समझ में आ चुका होगा कि ये काम कैसे करता है flex basis. Okay, thank you so much guys for watching this video. Hey everyone, welcome back. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे फ्लेक्स आइटम की एक और प्रॉपर्टी के बारे में। अगर आपने पहले वाली वीडियोस नहीं देखी तो पहले जाके पहले वाली वीडियोस देखिए ताकि आपको अच्छे से समझ आए मैं इस वीडियो में क्या बात करूंगा। ओके, और मैं इस कंप्लीट कोर्स का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके देख सकते हैं। अब बात करते हैं Flex Grow की। Flex Grow कैसे काम करता है। ओके, तो पहले मैं बता देता हूँ यहाँ पे क्या क्या है मेरे पास। यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ग्रे बॉर्डर, यह है मेरा फ्लेक्स कंटेनर, और फ्लेक्स कंटेनर के अंदर मेरे पास तीन आइटम्स हैं, box one, box two, box three. इन तीनों को मैं फ्लेक्स आइटम बोल सकता हूँ। अगर आप इसकी HTML CSS देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बॉक्स रैपर डिव के अंदर तीन डिव हैं, तीनों को एक कॉमन क्लास दिया मैंने बॉक्स और एक यूनिक क्लास दिया box one, box two, box three. और यहाँ पे स्टाइल और CSS में मैंने क्या किया, बॉडी को मैंने फॉन्ट फैमिली दिया एरियल, यहाँ पे बॉक्स रैपर को मैंने बॉर्डर दिया, डिस्प्ले दिया फ्लेक्स ताकि ये फ्लेक्स कंटेनर बन जाए, और यहाँ पे इसको विड्थ दिया 1200 पिक्सल्स की। और यहाँ पे हर एक बॉक्स को, तीनों डिव के पास एक क्लास है बॉक्स, मतलब हर एक फ्लेक्स आइटम को मैंने Flex Basis दिया 300 पिक्सल्स। अभी मैंने 300 पिक्सल्स दिया है, इसका मतलब क्या है, लेफ्ट से राइट तक, मतलब विड्थ हो जाएगी इसकी 300 पिक्सल्स। अगर मैं हर एक बॉक्स की विड्थ देखूँ तो आप देख सकते हैं कितनी है, 300 पिक्सल्स। ओके, अगर आप Flex Basis के बारे में और जानना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं लास्ट वीडियो Flex Basis के ऊपर। उसके बाद हम बात करते हैं, उसके बाद तीनों बॉक्सेस के पास अलग-अलग कलर हैं। ओके, तो ये मेरा HTML CSS था इतना। ओके, अब Flex Grow की बात करते हैं, Flex Grow कब काम आता है। अब यहाँ पे जो बॉक्स देख रहे हैं आप, इसकी विड्थ है 1200 पिक्सल्स। ओके, अब इसकी विड्थ है 1200 पिक्सल्स और ये जो box one, box two, box three, box one, box two, box three तीनों की विड्थ कितनी है, 300, 300, 300, मतलब 900। मतलब यहाँ तक ये 900 पिक्सल्स का स्पेस ऑक्यूपाई कर रहे हैं तीनों बॉक्सेस मिला के। अभी यहाँ पे मेरे पास स्पेस बचा है 300 पिक्सल्स का, मतलब मेरे पास स्पेस बचा है कुछ, और मैं चाहता हूँ मैं स्पेस को कुछ मैनेज करूँ, मैं चाहता हूँ ये स्पेस बचा ना रहे, ये खुद मैनेज हो जाए। ओके, उस स्पेस को मैनेज करने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं Flex Grow. Flex Grow decide करेगा कि जो बचा हुआ स्पेस है वो फ्लेक्स आइटम्स कैसे ऑक्यूपाई करेंगी। ओके, तो इसको समझते हैं कैसे काम करता है। ओके, अभी मैं क्या करता हूँ, इन तीनों बॉक्सेस को, box one, box two, box three, तीनों को Flex Grow की प्रॉपर्टी दे देता हूँ 1। ओके, तो कैसे दूंगा, Flex Grow, और Flex Grow में हम ऐसे बात करते हैं, Flex Grow में हम इंटीजर वैल्यू पास करते हैं वन टू थ्री, इसमें कोई यूनिट नहीं लगाते, बस ऐसे नंबर पास करते हैं। ओके, फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे बात करते हैं वन, अगर मैं यहाँ पे वन पास कर दूंगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आप देख सकते हैं जो बचा हुआ स्पेस था वो तीनों बॉक्सेस ने इक्वली ले लिया। ओके, इक्वली ऑक्यूपाई कर लिया। ओके, पहले क्या था, पहले box one, box two, box three तीनों थे 300 पिक्सल्स के। ओके, और यहाँ पे 300 पिक्सल्स का स्पेस बचा हुआ था मेरे पास। ओके, अभी 300 को हमने 3 से डिवाइड किया 100, मतलब अब तीनों बॉक्सेस हो जाने चाहिए 400 पिक्सल्स के, जो कि आप देख सकते हैं तीनों बॉक्सेस अब 400 पिक्सल्स के हो चुके हैं। ओके, मतलब इसके कहने का मतलब क्या है, पहले बाय डिफ़ॉल्ट Flex Grow की वैल्यू होती है ज़ीरो, अगर मैं ज़ीरो कर दूंगा तो बिल्कुल पहले जैसा हो जाएगा। जैसे मैं Flex Grow की वैल्यू वन कर दूंगा, अब Flex Grow की वैल्यू मैंने वन किया, इसका मतलब क्या है, बॉक्स वन, ये बॉक्स, ये बॉक्स और ये बॉक्स, तीनों बॉक्सेस के पास मैंने Flex Grow की वैल्यू कर दिया है वन, और तीनों अभी इक्वली रेट से ग्रो होंगे और इक्वली स्पेस ऑक्यूपाई करेंगे। ओके, ऑल राइट, और यहाँ पे गाइस एक चीज़ और मैं आपको बताऊंगा अभी थोड़ी देर तक। अब यहाँ पे Flex Grow वन हो चुका है। ओके, अब यहाँ पे हम एक और चीज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हम पहले मैं इसको हटा देता हूँ, यहाँ से इसको मैं हटा देता हूँ। ओके, अभी पहले जैसा हो चुका है। अब मैं क्या करता हूँ, box one, box two, box three तीनों को Flex Grow की वैल्यू अलग अलग देता हूँ। ओके, फॉर एग्जांपल इसको मैं Flex Grow की वैल्यू दे देता हूँ टू। ओके, और इसको मैं Flex Grow Flex Grow की वैल्यू दे देता हूँ मैं इसको वन, और इसको मैं Flex Grow की वैल्यू दे देता हूँ यहाँ पे वन दे देता हूँ इसको भी। ओके, ऑलराइट, तो सॉरी गाइस, ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने बॉक्स वन को Flex Grow की वैल्यू टू दी है, बॉक्स टू और बॉक्स थ्री को Flex Grow की वैल्यू वन दी है। ओके, अब यहाँ पे कई लोग क्या समझते हैं कि बॉक्स वन डबल हो जाएगा बॉक्स टू और बॉक्स थ्री के, और आप ऐसा देख सकते हैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ओके, अगर मैं बात करूं बॉक्स वन की, बॉक्स वन मेरे पास 450 पिक्सल्स का है। अगर मैं बात करूं बॉक्स टू की, बॉक्स टू मेरे पास 375 का है, और बॉक्स थ्री की बात करूं, बॉक्स थ्री भी मेरे पास कितने का, 375 पिक्सल्स का है। मैं विड्थ की बात कर रहा हूँ बाय the way. अब यहाँ पे इतना स्पेस कैसे ऑक्यूपाई कर लिया इन्होंने। ओके, तो आप Flex Grow को ऐसा मत समझिए कि ये साइज़ है, ये साइज़ नहीं है। Flex Grow का मतलब क्या है, Flex Grow का मतलब है कि जो अवेलेबल स्पेस है मेरे पास उसको कैसे ऑक्यूपाई करेंगे मेरे जो Flex Items हैं वो। ओके, अब मैं इसको कमेंट आउट करता हूँ पहले। ओके, और मैं आपको बता देता हूँ कि इसका मतलब क्या है जो मैंने लिखा Flex Grow टू वन वन, इसका मतलब क्या है? ओके, मैंने पहले जैसा कर दिया। ओके, अब यहाँ पे 300 पिक्सल्स का स्पेस मेरे पास लेफ्ट आउट है। 300 पिक्सल्स का कैसे? क्योंकि ओवरऑल इस पूरे बॉक्स की विड्थ है 1200 pixels, box one, box two, box three तीनों हैं अभी 300 पिक्सल्स के, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे जो 300 पिक्सल्स का स्पेस है वो बचा हुआ है, अब वो कैसे ऑक्यूपाई करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे बॉक्स वन को मैंने कहा Flex Grow टू है और बॉक्स टू और बॉक्स थ्री को Flex Grow मैंने वन दिया था, ठीक है। अब आप क्या कीजिए, आप देखिए यहाँ पे सबसे बड़ा नंबर कौन सा है Flex Grow में, यहाँ पे मैंने टू दिया। ओके, आप एक काम की, इसका मतलब क्या है, जो बचा हुआ स्पेस है वो बॉक्स वन टू टाइम्स ज़्यादा ऑक्यूपाई करेगा बॉक्स टू और बॉक्स थ्री से। ओके, मतलब अब ये थ्री हंड्रेड पिक्सल्स का स्पेस है। ओके, अब थ्री हंड्रेड को मैं हाफ कर दूं तो कितना बचा, वन फिफ्टी पिक्सल्स। ओके, मतलब बॉक्स वन के पास चला जाएगा one fifty pixels. Okay okay x one fifty pixels और चला जाएगा, मतलब अभी थ्री हंड्रेड है, इसको मैं अगर यहाँ पे Flex Grow टू कर दूंगा तो इसके पास हो जाएगा फोर फिफ्टी पिक्सल्स का स्पेस। ओके, तो हाफ तो इसने ले लिया बॉक्स वन ने, और बचा जो हाफ था उसमें से आधा बॉक्स टू ले लेगा, आधा बॉक्स थ्री ले लेगा। ओके, अब वन फिफ्टी का जो हाफ है वो कितना होगा, सेवेंटी फाइव, तो मतलब बॉक्स टू कितना ले लेगा, सेवेंटी फाइव पिक्सल्स और ज़्यादा, मतलब थ्री सेवेंटी फाइव पिक्सल्स हो जाएगा, और बॉक्स थ्री भी थ्री सेवेंटी फाइव पिक्सल्स हो जाएगा। ओके, तो ये इसकी छोटी सी बेसिक मैथ्स थी, I hope इतनी मैथ्स तो सबको क्लियर ही होगी। ओके, इसका मतलब है बचा हुआ स्पेस कितना ऑक्यूपाई हो रहा है। ओके, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमने मैथ्स की कैलकुलेशन की थी वो बिल्कुल सही है। ओके, तो ये बचे हुए स्पेस की बात। ओके, बचा हुआ स्पेस कैसे हमने मैनेज करना है, Flex Grow वही देखता है। ओके, तो आप देख सकते हैं ये फोर हंड्रेड का है, ये थ्री सेवेंटी फाइव और ये भी थ्री सेवेंटी फाइव का। ओके, आप यहाँ पे कोई भी नंबर ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है बड़ा, आप फॉर एग्जांपल तीनों को फोर फोर दें अगर आप, तो ओके, तो रेशो तो सेम ही रहेगी। ओके, तो इसका मतलब इक्वली स्पेस तीनों ऑक्यूपाई करेंगे। ओके, आप बड़ा छोटा कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल आप इसको एट कर सकते हैं, इसको फाइव कर सकते हैं, इसको आप थ्री कर सकते हैं। ओके, अपनी मर्जी से आप कोई भी नंबर दे सकते हैं, बट मोस्टली हम ऐसे यूज़ करते हैं वन टू थ्री फोर ऐसे नंबर्स। ओके, I hope आपको समझ में आ रहा होगा कि ये काम हमने कैसे किया। ओके, तो इसको मैं अभी एक पल के लिए हटा देता हूँ यहाँ से, एक पल के लिए मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। ओके, और अभी मैं इसको, इसको ना, अ, रिसाइज करता हूँ इस विंडो को। ओके, बाय the way अभी यहाँ पे मेरे पास नीचे, नीचे मेरे पास स्क्रॉल बार आ रहा है, मैं नहीं चाहता ये स्क्रॉल बार आए। ओके, मैं चाहता हूँ कि ये जो मेरा आउटर बॉक्स है इसकी विड्थ कम हो जाए अगर मैं इस, अ, स्क्रीन को थोड़ा श्रिंक करूँ। ओके, तो इसके लिए यहाँ पे मैंने विड्थ यूज़ किया है, यहाँ पे मैं मैक्स विड्थ यूज़ कर सकता हूँ। ओके, इतना तो आपको पता होगा कि यहाँ पे मैक्स विड्थ हम यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो अभी ये कुछ इस तरह से मेरे पास आ रहे हैं। ओके, ऑलराइट, अब मैं इसकी, अब मैं इसकी विड्थ को कम ज़्यादा कंट्रोल कर सकता हूँ। ओके, तो सेम काम आप कर सकते हैं यहाँ पे अभी भी, ठीक है। तो उसी तो मैं आपको थोड़ा दिखाता हूँ क्या इफेक्ट पड़ेगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं टेन लिखता हूँ, ओके, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ वन और यहाँ पे मैं लिखता हूँ वन, मतलब बचा हुआ जो स्पेस है वो टेन टाइम्स ज़्यादा मिलेगा बॉक्स वन को। मैं बचे हुए स्पेस की बात कर रहा हूँ, ओके। अब अभी तो आपको कुछ देखने को ऐसा मिल रहा है, ओके। तो ये आप देख रहे हैं ज़्यादा डिफरेंस नहीं है यहाँ पे, ओके। यहाँ पे बॉक्स वन को इतना स्पेस मिल रहा है, बॉक्स टू को इतना, बॉक्स थ्री को इतना, ओके। और जैसे ही मैं इसको क्या करूँ, कम करता रहूँ, फॉर एग्जांपल आप देख सकते हैं ये डिफरेंस उतना ही हमें कम देखने को मिलता जा रहा है जैसे हम इस इसकी विड्थ को मैं छोटा कर रहा हूँ, ओके। ऑलराइट, तो ये था कि Flex Grow क्या है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे Flex Shrink क्या होता है, ओके। अब श्रिंक भी इंपॉर्टेंट है। श्रिंक इंपॉर्टेंट क्यों है, देखिए अभी यहाँ पे मैं इसकी Flex Grow को हटा देता हूँ, यहाँ पे हट Flex Grow मैंने हटा दिया, ओके। अभी आप देख रहे हैं इतना स्पेस बचा हुआ है, ओके। अब फॉर एग्जांपल मैं इसका विड्थ कर देता हूँ सिक्स हंड्रेड पिक्सल्स की, ओके, हर एक फ्लेक्स आइटम की। तो हर एक की सिक्स हंड्रेड आया तो तीनों की मिला के कितने होने चाहिए, एटीन हंड्रेड पिक्सल्स। बट जो आउटर बॉक्स है, जो मेरा फ्लेक्स कंटेनर है, इसकी विड्थ कितनी है, ट्वेल्व हंड्रेड पिक्सल्स। मतलब ये खुद श्रिंक हो रहे हैं थोड़े थोड़े, ओके। अब हम श्रिंक का रेट भी सेट कर सकते हैं, ओके, और वो देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। I hope आपको समझ आ चुका होगा Flex Grow क्या है। And thank you so much guys for watching this video. Hey everyone, welcome back. Last video में हमने बात की थी Flex Grow के बारे में, ओके। अगर आपने लास्ट वीडियो नहीं देखी, लास्ट वीडियो जाके देखिए। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Flex Shrink के बारे में, ओके। और इस कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके देख सकते हैं। I hope अभी तक आपको Flex Grow के बारे में पता लग चुका होगा और आपने इसकी प्रैक्टिस कर चुके होंगे। अब बात करते हैं Flex Shrink की। Flex Shrink किस तरह से काम करते हैं उसको देखते हैं, ओके। तो मैं भी आपको दिखा देता हूँ मेरी वेबसाइट कुछ इस तरह से दिख रही है, ओके। इस वेबसाइट में क्या है, ये जो बाहर बॉक्स दिख रहा है ये है ट्वेल्व हंड्रेड पिक्सल्स का, ओके। इसके अंदर तीनों बॉक्स हैं, इनको बोलूँगा मैं फ्लेक्स आइटम, ओके। और हर एक बॉक्स को मैंने यहाँ पे विड्थ दिया है छः सौ पिक्सल्स की। अब बाहर वाला बॉक्स अगर बारह सौ पिक्सल का है और उसमें अगर एक बॉक्स छः सौ पिक्सल्स का है तो तीनों मिला के हुए कितने, अठारह सौ पिक्सल्स के, मतलब छः सौ पिक्सल्स की विड्थ यहाँ पे कम है, ओके। और यहाँ पे हो क्या रहा है, यहाँ पे ये श्रिंक हो रहे हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे ये फिट नहीं आएंगे तो ये श्रिंक होंगे और हम कंट्रोल कर सकते हैं हम हमने किसको कितना श्रिंक करना है, ओके। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे जितने भी बॉक्स हैं, तीनों बॉक्स हैं, अगर मैं तीनों बॉक्स को यहाँ पे Flex Shrink दे दूँ वन, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट जितने श्रिंक हो रहे हैं उतने ही श्रिंक होंगे। ओके, बट इसकी वैल्यूज़ को मैं अलग अलग भी सेट कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि जो बॉक्स वन है उसको मैं श्रिंक वन दूंगा और बॉक्स टू है उसको मैं श्रिंक टू दूंगा और बॉक्स थ्री है उसको मैं श्रिंक थ्री दूंगा। ओके, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है बॉक्स थ्री ज़्यादा गिव अप करेगा, ज़्यादा लेंथ गिव अप करेगा दूसरों के लिए। ओके, और बॉक्स टू का श्रिंक कितना है टू और बॉक्स वन का श्रिंक कितना है वन। ओके, अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हैं बॉक्स थ्री ने सबसे ज़्यादा अपना स्पेस गिव अप किया है दूसरों के लिए। ओके ओके I hope आपको समझ आ चुका होगा कि ये Flex Shrink किस तरह से काम कर रहा है। ओके, अगर मैं यहाँ पे इसकी विड्थ को कम भी करूँ तो आप देख सकते हैं जो बॉक्स थ्री है वो सबसे ज़्यादा गिव अप कर रहा है। ओके, ऑलराइट, तो यही था flex shrink. Okay, flex shrink किस तरह से काम करता है। अब ये तो हो गया Flex Shrink. अब एक और प्रॉपर्टी के बारे में बात करना चाहूँगा। पहले मैं इसको क्या करता हूँ, इनको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ अभी के लिए। मैं एक और प्रॉपर्टी के बारे में बात करूँगा जो है फ्लेक्स। ओके, ये जो फ्लेक्स प्रॉपर्टी है, इस फ्लेक्स प्रॉपर्टी में आप तीन प्रॉपर्टीज़ को लिख सकते हैं। पहली प्रॉपर्टी आप Flex Grow की वैल्यू सेट कर सकते हैं फॉर एग्जांपल वन, आप Flex Shrink की वैल्यू सेट कर सकते हैं फॉर एग्जांपल टू, और आप Flex Basis की वैल्यू भी सेट कर सकते हैं फॉर एग्जांपल 400 पिक्सल्स। ओके, और ये काम, ये फ्लेक्स आइटम की शॉर्ट हैंड है, ठीक है। आप किसी भी फ्लेक्स आइटम में इस प्रॉपर्टी को लगा सकते हैं। ओके, फॉर एग्जांपल यहाँ पे लगा देता हूँ, यहाँ पे लगा देता हूँ, और ऊपर से मैं Flex Basis यहाँ से हटा देता हूँ। ओके, मैंने तीनों को अलग अलग Flex Basis में देख दे सकता हूँ। फॉर एग्जांपल इसको 500 दे दिया, इसको 600 दे दिया। पहले वाली Flex Grow है, दूसरे वाली Flex Shrink है, तीसरे वाली Flex Basis है। ओके, अगर मैं देखूँ तो ये कुछ इस तरह से मुझे देखने को मिलेगा। ओके, I hope आपको समझ में आ चुका होगा फ्लेक्स काम कैसे करेगा। ओके, अब मैं बताता हूँ, अगर आप तीन वैल्यूज़ देंगे तो कुछ इस तरह से होगा। पहले वाली होगी Flex Grow, दूसरे वाली Flex Shrink और तीसरे वाली Flex Basis. ओके, और अगर आप एक ही वैल्यू लिखेंगे, फॉर एग्जाम्पल आप लिखेंगे फ्लेक्स वन, तो इसका मतलब होगा ये सिर्फ Flex Grow है, ठीक है। ये क्या हो गया, सिर्फ Flex Grow, ठीक है। अगर आप एक ही वैल्यू लिखेंगे बट आप, आप उसमें फॉर एग्जांपल ऐसे लिख देंगे 400 पिक्सल्स, तो ये होगी Flex Basis. ओके, और अगर आप यहाँ पे ऐसे लिखेंगे, दो वैल्यूज लिखेंगे फॉर एग्जांपल वन टू, तो इसका मतलब है पहली वैल्यू है Flex Grow, दूसरी वैल्यू है Flex Shrink. ओके, और अगर आप कुछ इस तरह से लिखेंगे वन और यहाँ पे 200 पिक्सल्स, इसका मतलब है ये क्या है Flex Grow और ये है Flex Basis. ओके, बट मैं रिकमेंड करूँगा कि आप ऐसे यूज़ कीजिए फ्लेक्स जिसमें आप तीनों को एक साथ लिखें, one two four hundred pixels. Okay, कुछ इस तरह से लिखें। ओके, I hope आपको समझ में आ चुका होगा ये काम हमने कैसे किया। ओके, और मैं क्या करता हूँ, मोस्टली क्या करता हूँ, फॉर एग्जांपल मेरे पास तीन बॉक्स थे, अगर मुझे इनकी तीनों की विड्थ इक्वल रखनी है तो मैं सिंपल क्या करूँगा, मैं फ्लेक्स ऐसे कर दूँगा, फ्लेक्स वन वन और Flex Basis दे दूंगा फॉर एग्जांपल 300 या फिर मैं दे दूंगा फॉर एग्जांपल 400 पिक्सल्स। ओके, तो ऐसे करके मैं यहाँ पे इसको भी यहाँ से मैं कमेंट आउट कर देता हूँ और इसको भी यहाँ से कमेंट आउट कर देता हूँ। ओके, तो अब यहाँ पे क्या हो गया, ये तीनों को क्या हो चुका है, flex one one three hundred pixels. Okay, और यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, आप देख सकते हैं कैसे श्रिंक हो रहे हैं और कैसे ये ग्रो हो रहे हैं। ओके, अगर आप श्रिंक नहीं करना चाहते इनको तो आप श्रिंक हटा सकते हैं यहाँ से। श्रिंक हटा के आप एक और काम कर सकते हैं, आप यहाँ पे इसका Flex Wrap ऑन कर सकते हैं। Flex Wrap रैप करके, तो Flex Wrap यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टी है बॉक्स रैपर Flex कंटेनर की। ओके, तो मेरे को मेरे को यहाँ पे लिखना है। ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे मैं इसको करूँगा तो ये रैप हो रहे हैं। ओके, तो I hope आपको समझ आ चुका होगा ये काम कैसे हो रहा है। Okay, and thank you so much guys for watching this video. अगर आपको ये वीडियो नहीं समझ आई अच्छे से, इसका मतलब है आपने पुरानी वीडियो अच्छे से नहीं देखी, तो इसलिए मैंने ज़्यादा एम्फोसिस नहीं किया Flex Basis पे, Flex Grow पे, क्योंकि ये मैं पहले ही अच्छे से समझा चुका हूँ। Thank you so much guys for watching this video. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much guys for watching this video.